भारत देश में एक बड़ा अभियान चल पड़ा है भारत स्वाविमान का उसके बारे में आपसे बात करने आया हूँ और मेरा आनंद दो गुना आज इसलिए भी है कि मेरे उपर आर्शी वाद देने के लिए मेरे गुरू तुल्ले माता पिता भी दोनों मेरे साथ यहां मजूद है उनकी उपस्थिती को प्रणाम करता हूँ भाव से शरनिस पर्ष करता हूँ भारत स्वाईमान का जो अभ्यान चला है परमपुजनिय स्वामी रामदेव जी ने शुरू किया है ये अभ्यान पांच जनवरी 2009 को इस्थापित हुआ है और बहुत तेजी के साथ पूरे देश में फैल रहा है लगबग छे महिने अभी हुए हैं इस अभ्यान को शुरू हुए और ढ़ाई लाग से जादा हमारे कार्यकरता पूरे देश में तयार हुए है और अगले छे महिने में करीब ग्यारे लाग पचास अजार कार्यकरता तयार हो जाएंगे ऐसा विश्वास है इसके अलावा परोग शुरूप से हमें काम में मदद देने के लिए सहयोगियों की संख्या करोडों में हैं इस देश में लगबग पांच करोड से जादा हमारे सहयोगी तयार हो रहे हैं इस काम में हमारे लिए तन मंधन से मदद देने के लिए इस अभयान को क्यों शुरू किया है इसकी जरूरत क्या है भारत देश की आज़ादी के 62 साल के बाद इस तरह का काम करने का महत तो क्या है ये सब बड़े प्रशन है कोशिश करूँगा कि मेरे व्याक्ष्यान से उनका जवाब मिल सके और मेरे व्याक्ष्यान के बाद मैं आपको भरपूर समय दूँगा प्रशन उत्तर करने के लिए आप जितनी देर यहाँ प्रशन करना चाहेंगे मैं यहाँ बैठूँगा आपके प्रशनों का उत्तर देने की कोशिश करूँगा बारत स्वाइमान का अभियान जो शुरू हुआ है वो क्यों हुआ है और यह अभियान क्या है हम क्या करना चाहते हैं हमारा उद्देश क्या है हमारी नीतियां क्या है इन सब बातों को शुरू करने से पहले देश के बारे में थोड़ी जानकारी आप से कहना चाहता हूँ बहुत खराब है आजादी के 62 साल के बाद इतनी खराब स्थिती किसी देश की हो सकती है ये सुनकर बहुत अफसोस मन में होता है और ये एक ऐसे देश के बारे में अफसोस होता है जिस देश में महात्मा गांदी, सरदार भगत सिंग, उधम सिंग, चंदर शेकर आजार, तां ऐसे महान महान करांतिवीरों की जनमिस्थली, करमिस्थली जो देश रहा उस देश के बारे में ये जानना और सोचकर बहुत अफसोस होता है कि इतनी खराब हालत है हमारे महापुरशों के नाम लेना शुरू करें तो शրी राम, श्री करशन, महावीर, गौतम, भॉध, नानक सहाब, हमारे देश में दक्षन में हुए, तिरवन लुवर, सूरदास, तिंसी दास, कबीर दास, ऐस अनेक महापुरशों की जनमिस्थली और करमिस्थली भारत, उसकी आज की दशा देखकर बहुत अफसोस और दुख होता है कभी इस देश में राम राजी रहा कभी इस देश में करश्न राजी रहा राम राजी के बारे में आप सबी जाते हैं जानते हैं देहिक देविक बहुतिक तापा राम राज्य में कदोन अव्यापा मने भगवान शरी राम की राज्य की इस्थती ऐसी रही है कि दैविक दुख, दैहिक दुख और भौतिक दुख कभी किसी को नहीं रहा और ये तीन तरह के ये दुख जीवन में सबसे बड़े होते हैं कभी नहीं रहे इस देश में, ऐसा राज्य कभी चलता रहा जिस देश में आज उस राज्य में हर व्यक्ति को दैविक दुख, हर व्यक्ति को दैविक दुख, हर व्यक्ति को भौतिक दुख हो गया तो ये तो बिल्कुल उल्टा हो गया, क्या हो गया हमारे देश को कौन सी ऐसी विपताने घेरा कौन सी ऐसी हमारी कर्म हिंता की इस्थती बनी है क्या हो गया है जो हम इतनी दारों इस्थती में हैं जिस भारत में शरी राम ने कभी साशन किया और राम राज्य में कभी कोई गरीब नहीं, भुकमरी का शिकार नहीं, कोई चोरी नहीं करता, कोई डकेती नहीं डालता, किसी को फासी नहीं देनी पड़ती, कोई अपराद नहीं होता, ऐसा आदर्श राज्य जिस देश में रहा हो उस देश के आज के राज्य की व्यवस्था बहुत शोचनिये हैं बहुत ज्यादा दुर्गती पून है कुछ छोटी छोटी बात आंकड़े में करूँ तो वो कुछ ऐसी बाते हैं 115 करोड की आबादी का देश है और इस 115 करोड की आबादी के देश में 84 करोड लोग इतने गरीब हैं जिनके पास एक दिन में खर्च करने के लिए 20 रुपया नहीं इतनी दारुनिस्थिती है इस देश के हमारे भारत देश की जो सरकार चल रही है इस समय उसके प्रधान मंतरी है डॉक्टर मनमोहन सींग डॉक्टर मनमोहन सींग के एक बहुत अच्छे मित्र है उनका नाम है प्रोफेसर अर्जुन सेन गुपता बहुत बड़े अर्थ शास्त्री है आर्थिक विशे के बड़े विशेशक के माने जाते हैं प्रोफेसर अर्जुन सेन गुपता हमारे देश की सरकार का एक बड़ा विभाग होता है जिसका नाम है योजना विभाग प्लैनिंग डिपार्टमेंट पंच वार्षिक योजनाएं जहां से बनती हैं उस विभाग के सालों साल उपाध्यक्ष रहे प्रोफेसर अर्जुन सेन गुपता श्रीमति इंद्रा गांदी जब इस देश में प्रधान मंत्री हुआ करती थी तो उनके आर्थिक सलहकार रहे प्रोफेसर अर्जुन सेन गुपता बंगाल की सरकार के सालों साल वित्त मंत्री रहे प्रोफेसर अर्जुन सेन सिल्वेनिया में जाते हैं, बफैलो में जाते हैं, इस्टेंटफर्ड उनिवरसिटी में जाते हैं, दुनिया वर के जितने बड़े विश्विविद्याले आप जानते हैं, हर जगे उनकी क्लास होती है, उनके लेक्चर्स होते हैं, इतने विद्वान व्यक्ति को भारत की सरक पूरी रिपोर्ट तो नहीं सुना सकता समय की बहुत कमी है लेकिन उस रिपोर्ट का सबसे मुख्य अंश में आपसे कहना चाहता हूँ वो ये कि प्रफसर अरजुन सेन गुपता ने रिपोर्ट में लिखा कि मुझे इतनी हैरानी है इतना अफसोस है इतना दुख है ये कहते हुए कि आजादी के 62 साल के बाद इस देश के विकास का काम बिलकुल ना के बराबर हुआ है ये एक बहुत विद्वान प्रफसर कह रह वो कह रहे हैं कि विकास का काम बिलकुल ना के बराबर हुआ है लगबग विकास नहीं हुआ है क्यों? वो ये कहते हैं कि जब आजादी आई 1947 में तो 4 करोड लोग गरीब थे और जनसंख्या उस समय लगबग 33 करोड थी अब आजादी के 62 साल के बाद जनसंख्या 115 करोड हो गई माने आजादी के 62 साल में गरीबी बहुत तेजी से बढ़ी है इस देश में अंग्रेजों के जमाने में गरीबी आई थी उसका कारण था कि अंग्रेज हिंदुस्तान का धन और संपत्ति सब लूट कर ले गए इसलिए गरीबी आ गई इस देश में लेकिन अंग्रेज कि जाने के बाद क्या हो गया इस देश को इतनी गरीबी कहां से आ गई इस देश में अगर गरीबी को हम ऐसा मान लें कि जन संक्या के हिसाब से बढ़ती है हमारे देश में कुछ अर्थशास्त्री हैं जो ये तर्क देते हैं कि जितनी संक्या बढ़ेगी लोगों की उतनी गर अब 84 करोड कहां से आ गए और 84 करोड लोगों की गरीबी भी इतनी भयंकर है कि इन में से लगभग 20 करोड लोग तो इतने गरीब हैं जो 15 रुपए एक दिन में खर्च नहीं कर सकते लगभग हमारे देश में 20 करोड लोग एक दिन में 15 रुपए खर्च नहीं कर सकते 12 करोड लोग ऐसे हैं जो एक दिन में 7 रुपए खर्च नहीं कर सकते और करीब करीब 10 से 11 करोड ऐसे हैं जो एक दिन में 5 रुपए खर्च नहीं कर सकते इतनी गरीबी हमारे देश में है अगर जनसंख्या की हिसाब जोड़े 34 करोड की जनसंख्या डबल कर दो 78 करोड हो जाती है तो आजादी के समय में जितनी जनसंख्या थी उससे दुगने से जादा तो अभी गरीब है इस देश में तो प्रफसर अर्जुन सेन गुपता ने अपनी रिपोर्ट में एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा किया है इस देश की प्रसाशन व्यवस्था पर कि 62 साल में हमारे साशन और प्रसाशन ने किया क्या गरीबी कम होने की बजाए और तेजी से बढ़ गए हमारे देश की सरकार हर दस साल पर जन संख्या का आंकलन कराती है जिसको आप जन गणना कहते हैं जन गणना जब पिछली बार हुई 2001 में और अब होगी 2011 में तो 2001 की जन गणना के समय सरकार ने कहा कि इस देश में 20 करोड लोग हैं जो बेरोजगार हैं जिनके पास कोई काम नहीं है और 40 करोड लोग ऐसे हैं जो अर्ध बेरोजगार हैं अर्द बेरोजगार से मतलब किसी को साल में एक महीने काम मिल जाता है, किसी को साल में दो महीने काम मिल जाता है, किसी को साल में तीन महीने काम मिल जाता है, जब फसल की कटाई होती है तो कुसको मजदूरी मिल जाती है, जब फसल को शहरों से मन्डियों में पहुचाना होता ह तो बैल गाड़ी में धोडो कर ले जाने वालों को थोड़ा काम मिल जाता है कभी गाओं में कुछ काम नहीं है तो लोग इट के भटे पर जाकर नौकरी कर लेते हैं साल में दो तीन महीने चार महीने उनको वहां काम मिल जाता है कभी रिक्षा चला लेते हैं कभी ठेला लगा लेते हैं, कभी रेहडी लगा लेते हैं, कभी फुटपात पर अपनी दुकान सजा लेते हैं, इस तरह का काम करने वाले 40 करोड लोग हैं इस देश में, उनको अर्ध बेरोजगारों में गिना जाता है, तो अर्ध बेरोजगार 40 करोड हैं, पूर बेरोजगार 20 करोड हैं, मान प्रुपई में वो लोग शामिल हैं जिनको आजकल हमारी सरकार के द्वारा कुछ काम दिया जाता है सौरुपई रोज का तीन महिने तक साल में आप जानते हैं कि यूजना चल रही है भारस सरकार की ग्रामीन विकास के लिए तो उसमें तीन महिने काम मिलता है और वो काम भी विचित्रे खड़ा खोदो फिर मिट्टी डालो फिर खड़ा खोदो फिर उसी में मिट्टी डालो इसी का काम दे देते हैं सौरुपई रोज का इतना अपमान जनक है वहीं खड़ा खोदा थोड़ी दिर में उसी पे मिट्टी डलवाते रहते हैं क्योंकि उनके पास सच मे कोई उत्पादक काम नहीं है किसी तरह से बेगार टालने वाली इस्तिय है वो भी इनी 60 करोड में शामिल है तो आज़दी के बाद हमने किया क्या है इस देश के साथ 60 करोड लोगों को आज तक हम काम नहीं दे पाए रोजगार नहीं दे पाए फिर आप बोलेंगे कुछ लोगों को तो रोजगार मिला हुआ है इस देश में हाँ मिला हुआ है हमारे देश की सेना में काम करने वाले जो सेनिक हैं थल सेना, जल सेना, वायू सेना में लगबग 20 लाग के आसपास हैं कुल 14 लाग तो आर्मी में हैं बाकी एर फोर्स और नेवी में फिर अर्द सेनिक बल हैं हमारे देश में बार्डर सेक्यूरिटी फोर्सस और CPF वगएरा है वो 35 ए 40 लाग हैं फिर हमारी रेलवे में 15 लाग लोग काम करते हैं फिर बेंकों में करीब 17 लाग लोग काम करते हैं फिर बीमा कमपनियों में कुछ 12-13 लाख लोग काम करते हैं फिर भारत के पबलिक सेक्टर में कुछ लोग काम करते हैं फिर सरकारी नौकरियों में काम करते हैं फिर राज्य सरकारी नौकरियों में काम करते हैं ऐसे कुल लोग अगर मिला दिये जाएं उपर से नीचे तक प्रधान मंत्री से लेकर और चतुर्थ क्लास करमचारी तक तो भारत के 35 राज्यों में कुल जमा दो करोड लोग हैं ऐसे बस दो करोड लोग हैं जिनको पर्मानेंट नौकरी है पर्मानेंट जिनकी कही नौकरी जाने वाली नहीं है भले उनकी तनखा के लिए कर्ज लेकर सरकार को काम करना पड़े लेकिन उनकी तनखा बदस्तूर रहने वाली है और यही 2 करोड लोग हैं इस देश में जिनको TA मिलता है जिनको DA मिलता है जिनको HR मिलता है और उनका TA, DA, HR समय के हさाब से बढ़ता रहता है अगर हमारे देश में इंफलेशन बढ़ गया मुद्रा इस्वीती जिसको आप कहते हैं तो उनका टीए बढ़ जाएगा अगर इंफलेशन बढ़ गया तो टीए बढ़ जाएगा अगर इंफलेशन बढ़ गया तो एचारे बढ़ जाएगा उनके दूसरे अलाउंसिस उनको मिल जाएंगे मतलब कहने का सीधा सा ये है कि 115 करोड के हिंदुस्तान में दो करोड लोगों की जिंदगी, बड़े मजे की, एश की, आराम की और आनंद की है दो करोड लोग, बाकी सब भिकमंगों की हालत में और ये जो दो करोड लोग हैं, इनमें मैंने इनको भी शामिल कर रखा है टाटा, बिरला, डाल्मिया, धिरुभाई, अंबानी, नुसली, वाडिया, गोइनका, मुकेश अंबानी, अनेलंबानी इनको भी शामिल कर रखा है अब कैसा हिंदुस्तान बना है 62 साल की आजादी में एक दिन में रिलाइंस कंपनी के बैलन्स शीट पढ़ रहा था उनके कुछ डेटा निकाल रहा था, आंकडे निकाल रहा था तो पता चला कि मुकेश अंबानी और अनिलंबानी दोनों की एक मिनट की आमंदनी बीस हजार रुपए है एक मिनट की आमंदनी, मिला के नहीं, अलग-अलग मुकेश अंबानी की एक मिनट की आमंदनी बीस हजार है एक मिनट की, तो पूरे दिन की आमंदनी बारे से तेरे लाग के आसपास निकलती है अब मुकेशंबानी और अनेलंबानी है जिनकी एक मिनिट की आमंदनी बीस हजार है और चौरासी करोड़ लोग इस देश में हैं जिनकी एक दिन की आमंदनी बीस रुपई से कम है ऐसा देश हमने बनाया अगर इसको किसी मुहावरे में कहना पड़े तो कुछ ऐसा ही देश है ये कि सम्पत्ति और सम्रुद्धी के कुछ थोड़े बहुत टापू बन गए हैं बाकी गरीबी का महा सागर और दलदल इस देश में लहरा रहा है आप मेंसे भी जो लोग यहाँ बैठे हैं काफी 80-90 प्रतिशत आप मेंसे वही लोग हैं वो जो दो करोड़ वाली श्रणी में आते हैं हाँ आप लोग 84 करोड़ वालों मेंसे नहीं हैं उनको तो सुबह को खाकर शाम कीजी और शाम को खाकर अगले सुबह की इसी चिंता में जिन्दगी बीचती है तो हमने किया क्या है इस देश में आजादी के बाद ये बड़ा प्रश्न खड़ा हुआ है और हमारे देश की संसद अब इस मुद्दे पर बहस करने को तैयार नहीं है प्रफिसर अर्जुन सेन गुपता को मैं दो बार मिला ये रिपोर्ट आने के बाद और मैंने उनसे कहा कि आपकी रिपोर्ट आ गई हाँ आगई आपने संसद को दे दिया हाँ दे दिया प्राइम मिनिस्टर को दे दिया हाँ दे दिया आगे क्या तो उनने कहा आगे क्या वो कूड़े की टोकरी में चली गई आगे क्या जैसे सब report आती है और चली जाती है तो मैंने का अगर कूड़े की टोकरी में ही डालना था तो आपने 5 साल इतनी महनत क्यूं की तो लोने का मैंने मेहनत सिर्फ इसलिये की कि देश के लोगों की आखें खोल सकों कि हुआ क्या 62 साल में हम तो 62 साल में ये मान के बैटे हैं कि देश ने बड़ी तरक्की कर ली है बड़ा विकास कर लिया इस देश ने और हमारे तरक्की और विकास को हम नापते कहां से हैं बड़े-बड़े फ्लाइ ओवर बन गए है छे लेन की सड़क बन गई है प्रधान मंतरी सड़क योजना चत्रुबुज वो जो है golden quadilateral और फिर golden triangle ये सब बन गए है बड़े-बड़े five star hotel बन गए है बड़े-बड़े malls बन गए है shopping complex हो गए है कहीं-कहीं शहरों में metro train चलने लगी है कहीं mono rail चलने लगी है हवाई-जाज आसानी से ओडने लगे है हवाई-जाज में यात्रा करने वाले लोग बढ़ने लगे है rail में AC class में सफर करने वालों की संख्या बढ़ गई है तो हम तो ये सब देख के कहते हैं देश ने बड़ा विकास कर लिया लेकिन अगर जन संख्या की बढ़ोतरी के हिसाब से इसको निकाल कर देखना शुरू करें तो ये बिलकुल शून के नजदीक नज़र आता है नेगलीजिबल नज़र आता है जन संख्या वरदी के हिसाब से देखें तो दूसरा हिस्सा ही है जो बहुत बड़ा नज़र आता है गरीबी भुकमरी बेकारी तो प्रफसर अरजुन सेन गुपता कमिशन की रिपोर्ट पढ़ने के बाद मेरे की मेरी तो बहुत बेचैनी बढ़ गई कि ये हुआ क्या हमारे या हम तो ये मानते थे कि 62 साल सरकार ने बहुत काम कर दिया लेकिन रिपोर्ट ने तो सरकार की सारी पोल खोल दे हमारे लिए संभव नहीं रहा है हां किसी पारिटी के अध्यक्ष ने ये कहा होता उपाध्यक्ष ने कहा होता संसद में बैठे हुए MPs या MLAs विधाईका में बैठे हुए उन्होंने कहा होता हम कभी बात ही नहीं करते क्योंकि उनकी बातों पर बात करना ही मुरुखता है लेकिन एक बड़े विद्वान व्यक्ति के द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट जिसने सारी दुनिया में अपना लोहा मनवाया है और वो इमानदार और निस्वारत भाव से इस बात में लगा हुआ है कि आज़ादी के 62 साल इस देश में हुआ क्या ये जानना चाहिए वो बताने के लिए ये रिपोर्ट उन्होंने तैयार किये गरीबी मिटी नहीं बहुत बढ़ गए बेरोजगारी खतम नहीं हुई बहुत बढ़ गई लोगों की भुकमरी भी कम नहीं हुई बहुत बढ़ गई आपको शायद मालूम है या नई बीस करोड लोग इस देश में भूके पेट सोते हैं रोज रात को हमारी सरकार के आकड़े हैं और उस रिपोर्ट में भी ये जान करिए बीस करोड लोग भूके सोते हैं आदे से ज़्यादा बच्चे जो जनम लेते हैं इस देश में वो अपनी उमर के तीसरे महिने में मर जाते हैं क्योंकि उनकी मां उनको दूद पिलाने की इस्तिती में नहीं होती क्योंकि मां के शरीर में दूद नहीं बनता क्योंकि मां को संपून भोजन नहीं मिलता खुराक नहीं मिलती आदे से ज़्यादा बच्चे तीसरे महिने उमर तक पहुँचते मर जाते आज़ादी के 62 साल हो गए हमारे देश की 50 प्रतिशत आबादी अभी भी अनपड़ है निरक्षर है जिसको पढ़ाई लिखाई के बारे में कुछ पता नहीं क्योंकि स्कूल नहीं कॉलेज नहीं हमारे देश में अगर आखड़ों में आप देखेंगे तो स्कूलों की संख्या लगबग 13 लाख है लेकिन जब मैंने ज़्यादा बारीकी से देखना शुरू किया तो इन 13 लाख स्कूलों में 90 प्रतिशत इसकूल ऐसे हैं जहां विद्यार्थियों के लिए टॉयलेट और बा अंदासा लगा सकते है हमारे देश में जितने विद्यार्थी कक्षा एक में पढ़ने के लिए भरती होते हैं कक्षा आठ तक आते आते आधे विद्यार्थी उसमें से निकल जाते हैं जिनकों अंग्रेजी में कहते हैं डॉप आउट्स आधे से जाना और जो उच्छ सिक् 35 से 40 लाख विद्यारती हर साल इस देश में graduate और post graduate होते हैं वो बेरोजगारों की भीड में शामिल हो जाते हैं क्योंकि उनके पास रोजगार की कोई वेवस्ता ने इससे भी जादा दारून की इस्तिती दुख की इस देश में ये है कि जन संक्या की सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी ग्रामीन आलाके में है गाओं में जन संक्या ज़्यादा बढ़ रही है और वहीं पर काम करने के अवसर सबसे ज़्यादा खतम हो रहे हैं दिन बदिन हर साल हमारे देश में एक करोड़ असी लाख नए लोग बढ़ जाते हैं मनें बच्चे पैदा हो जाते हैं साल में एक करोड़ असी लाख का मतलब है एक आस्ट्रेलिया हर साल इस देश में जुड़ जाता है आस्ट्रेलिया की पूरी आबादी एक करोड़ सी लाग की है तो एक आस्ट्रेलिया नाम का देश हर साल इस देश में जुड़ जाता है एक करोड़ सी लाग नए बच्चे पैदा हो जाते हैं और हर साल हमें एक करोड़ सी लाग नए रोजगार की जरूरत है लेकिन हर साल इस देश में 25 से 30 लाख रोजगार जो पहले से मिले हुए हैं वो खतम होते जाते नए रोजगार तो सवाली ने अब समस्या क्या है गाउं में ज़ज़संग क्या जादा बढ़ती है खेती हो कि जमीन गाउं में है नहीं 14 करोड हेक्टेर कुछ जमीन है जहां पर खेती होती है इस देश में 70 करोड एकड के बराबर अब 70 करोड एकड जमीन पर हर साल 1 करोड 80 लाख लोगों का बोज़ा बढ़ता जाए तो ये जमीन कितने दिन बरदाश्ट करेगी हमारे देश में हर किसान के हिस्से में एवरेज एक एकड जमीन आती है करीब 70 करोड किसान है और 70 करोड एकड जमीन है तो एक किसान के पास एक एकड है हर साल एक करोड नए किसान तयार हो जाते हैं इस देश में उनके लिए जमीन कहां से आए खेती करने के लिए तो परिणाम क्या होता है गाउं में बोजहा बढ़ता है जमीन पर तो लोग गाउं से शहर भागते हैं रोजी रोटी की तलाश में शहर में जुगी जौंपडियां बढ़ती चली जाती गाउं से जो लोग विस्थापितों के शहर में आते हैं वो जुगी जौंपडियों की संख्या बढ़ाते है और हमारे हर बड़े शहर में आप जाकर देख सकते हैं एक विशाल जुगी जौंपडी रहती है कभी बंबई जाने का मौका मिले तो चले जाएए एशिया खंड की सबसे बड़ी जुगी जौंपडी बंबई में ही है धारावे और बंबई शहर की 65% आवादी जुगी जौंपडी में रहती है दिल्ली चले जाएए मदरास चले जाएए बैंगलोर चले जाएए हर शहर में आपको दिखाई देगा 60% 65% आवादी या तो फुटपाथ पर है या जुगी जौंपडी में ऐसे इस्थान पर हमारे देश की 65% आवादी रहती है जिस इस्थान पर आप एक मिनट खड़े नहीं हो सकते इतनी गंदगी होती है जुगी जौंपडीयों की जिंदगी एक मिनट आप बिना रूमाल नाक पर रखे खड़े नहीं हो सकते इतनी तेज बदबु होती है इतना कीचड होता है कुत्ते भी वहीं होते हैं कीचड भी वहीं होता है आदमी भी वहीं होते हैं और वो लोग साल दल साल अपनी जिंदगी बिताते रहते हैं सड़क के किनारे बड़े बड़े पाइप पड़े रहते हैं सरकार की कुछ योजनाओं में काम आने के लिए उन पाइप में रहकर 20-20 साल गुजारे हुए परिवारों को मैंने देखा है पाइप में रहकर वो गोल पाइप कॉंक्रीट के सड़क के किनारे पड़े रहे बारिश आती है तो आप जैसे लोग बहुत खुशी मनाते हैं कि भगवान की करपा हो रही है जो फुटपात पर रहते हैं वो राद दिन भगवान को गाली देते हैं कि वो सोएं कहां 65 प्रतिशत आबादी ऐसी है जो बारिश आने पर खुश नहीं होती वो भगवान को गाली देते हैं क्योंकि सोने वाली जमीन उनकी गीली हो जाती है हुआ क्या फिर इस देश में क्या हुआ 62 साल हमने इतने विकास की योजनाएं बनाई क्या हो गया इस देश को बनियादी जरूरतों के बारे में भारत सरकार की एक रिपोर्ट तैयार हुई थी आज से 4-5 साल पहले कि कितने लोगों को बनियादी जरूरतें पूरी करने का मौका मिलता है 7 करोड परिवार हैं सिर्फ जिनकी बनियादी जरूरतें पूरी होती है बुनियादी जरूरत है माने उनके पास बिजली है उनके पास सिक्षा है उनके पास बीमार होने के बाद डॉक्टर की व्यवस्था है इलाज की व्यवस्था है सिर्फ साथ करोड परिवार बाकी 14 से 15 करोड परिवारों के पास तो वो भी नहीं है बुनियादी जरूरत है दाई तीन लाग गाउं है जहाँ बिजली है, मुश्किल से डेढ़ दो लाग गाउं है जहाँ चलने को सडक है, बाकी सडकी नहीं है, कुछ नहीं है तो बार-बार मन में प्रशना आता है कि क्या हुआ इस देश को हमने इतनी योजनाएं बनाई गरीबी मिटाओ गरीबी हटाओ इस देश की हर सरकार के लिए प्राथमिक सूत्र है आपको मालूम है 62 साल आजादी के बाद जितनी भी सरकारें आई सबका प्रमुकुत देश्य है गरीबी हटाओ लेकिन गरीबी बढ़ती जा रहे है हर सरकार कहती है गरीबी हटाओ किसी भी प्रधान मंत्री को आप पूछेंगे आपकी योजना की प्राथमिकता क्या है तो हो गहेंगे गरीबी हटाओ कब से सुन रहे हैं हम ये गरीबी हटाओ आप में से तो कई लोग बुजर्ग हैं आपने तो पंडित नहरू को देखा होगा पंडित नहरू के जमाने से लोग सुन रहे हैं गरीबी हटाओ गरीबी हटाओ अब तक हटती नहीं बिरोजगारी मिटाओ, बिरोजगारी मिटती नहीं, भुखमरी हटाओ, भुखमरी मिटती नहीं, बच्चों को पढ़ाओ, बच्चे पढ़ नहीं पाते, क्या हो क्या रहा है, ये गंबीर प्रशन है, और उस प्रशन का उत्तर ढूंडने की कोशिश जब हम लोगों ने की त बात कहूं एक इस देश में बड़े नेता हुआ करते थे उनका नाम था आचारी राम मनुहर लोहिया बड़े तेजस्वी आदमे थे जब संसद में भाशन देते थे तो पिंड्रॉप साइलेंस होता था और हमारे देश के प्रधम प्रधान मंत्री पंडित नहरू जी ने लिखा है अपनी पुस्तकों में कि जिस दिन लोहिया जी का भाशन होता था नहरू जी सब काम छोड़कर उसे सुनने के लिए जाते थे खुद प्रधान मंत्री लोहिया जी का भाषन सुनने के लिए जाते हैं एक बार क्या हुआ नहरू जी का लोहिया जी का संसत में टक्कर हो गई नहरू जी पंचवार्शिक योजनाओं की विशेशताओं पर भाषन दे रहे थे और संसद को बता रहे थे कि मेरी पंच वार्षिक योजना माने फाइव एर प्लैन से इतनी गरीबी दूर होगी इतनी बेकारी दूर होगी इतनी बुक्मरी दूर होगी तो लोया जी ने एक सवाल पूछ लिया था संसद की दस्तावेजों में दर्ज है रिकॉर्ड्स में दर्ज है सवाल ये पूछ लिया था प्रधान मंतरी महोदे से कि इस देश के सबसे गरीब आदमी की आमंदनी बता दो कितनी है प्रधान मंतरी से पूछा था सबसे गरीब आदमी की एक दिन की आमंदनी बता दो तो प्रधान मंतरी परेशान हो गए थे उन्होंने का ततकाल तो नहीं बता सकता तो उन्होंने का दो महिने में बता दो तीन महिने में बता दो बता दो तो दो ढ़ाई महीने के बाद संसद में प्रधान मंतरी का जवाब आया कि देश के सबसे गरीब आदमी की एक दिन की आमंदनी ढ़ाई आना है आना तो आप समझते हैं सोले आने का एक रुपया और ढ़ाई आना है और ये बात चल रही है सिक्स्टीज की साठ के दशक में ये चर्चा चल रही थी हमारी संसद में तो उस समय ढ़ाई आना आमंदनी थी एक गरीब आदमी की जो सबसे अंतिम माना जाता था एक दिन की मैंने हिसाब जोड़ा अरजुन सेन गुपता कमीशन की रिपोर्ट आने के बाद की दो हजार नो में सबसे गरीब आदमी की एक दिन की आमंदनी बीस रुपया है और उन्नी सो पैसट के आसपा सबसे गरीब आदमी की एक दिन की आमंदनी धाई आना है तो धाई आना उन्नी सो पैसट का दो हजार नो के बीस रुपय के ही बराबर है आप बोलेंगे वो कैसे वो ऐसे कि हमारे रुपई का पिछले 40-45 सालों में बहुत अवमूलियन हुआ है तो 1965-66 के दौर का धाई आना 2009 का 20 रुपया बैठता है इसका मतलब ये है कि हमारा देश 1965 में जाकर ठहर गया है एक कदम आगे नहीं बढ़ पाया है ये है वास्तविक स्थिति अब थोड़ा पीछे चलें सरकार के पांस जब ये प्रश्न जाता है तो वो ये उत्तर दूसरे तरह से देते हैं वो कैते हैं जी तब से लेकर तो हमने इतनी पंचवार्शिक योजना लगाई है ये चलाईएं एक पंचवार्शिक योजना बनती है तो उसका खर्चा दस लाख करोड का होता है एक पंचवार्शिक योजना एक फाइव येर प्लैन और ग्यारे फाइव येर प्लैन बन चुके हैं 10 लाग करोड का एक होता है, तो सीधा सीधा हिसाब निकलता, 110 लाग करोड रुपए तो सरकार ने खर्च करी दिये, अब 110 लाग करोड रुपए जिस देश की पंचवार्शिक योजना में खर्च हो चुके हैं, वहां 84 करोड लोग गरीब कैसे हैं? ये समझ में नहीं आता है, एक दिन मैंने सोचा, कि ये 110 लाग करोड रुपए को एक एक आदमी को ऐसे ही मांट देते, तो हर आदमी इस देश में लखपती हो जाता है, क्योंकि 115 करोड की तो जन संख्या है, और 110 लाग करोड रुपए खर्च हो चुका है, करोड से करोड को काट दो, 110 लाग बचता है, और 110 लाग में 110 का भाग दे दो, हर आदमी पर एक लाग रुपए तो निकली आता है ना, तो हर आदमी लखपती हो जाता, अगर ये योजनाए ना होती, सीधे रुपया उनको दे दिया जाता, ना ने गरीबी से तो बाहर आई जाता हर आदमी, लेकिन योजनाए सरकार ने बनाई, तो गरीब तो वही के वही रहे, और जादा बढ़ गए, योजना चलाने वालों की गरीबी जरूर दूर हो गई, जिनोंने योजनाए बनाई और जिनोंने योजनाए चलाई, सब करोड़ पती, दस करोड़ पती, अरब पती, खरब पती हो गई, सब किसा, और जिनके लिए योजनाए बनाई, वो सब वही के वही रोड़ पती हैं अभी भी, मतलब सीधा सा ये है, कि जो व्यवस्था के हिस्से हैं अंग हैं व्यवस्था बनाई गई योजनाओं को चलाने के लिए वो व्यवस्था तो करोडपती अरपती खरपती हो गई लेकिन जिनके लिए वो चलाई गई थी वो वही के वही खड़े हैं इसका मतलब इस व्यवस्था में खोट है इस व्यवस्था में दोश है और ये बात मैं नहीं कहता इस देश के पूरु प्रधानमंत्री राजीव गांदी ने कही सारे देश की आँखें खुल गई उन्होंने 1984 में संसद में कहा कि जब मैं गरीब आदमी के विकास के लिए एक रुपया भेजता हूँ तो उसके पास पंद्रे पैसा ही पहुचता है 85 पैसा व्यवस्था खा जाती है ब्रष्टा चार और लूट खोरी में चला जाता है ये 1984 में उन्होंने कहा था जब ब्रष्टा चार बहुत कम था अब 2009 आ चुका है ब्रष्टा चार और बढ़ गया है हो सकता है अब एक रुपया दिल्ली से आता हो तो नीचे पांच पैसा भी नहीं पहुचता हो मतलब सीधा सा है कि हमने जो व्यवस्था बनाई है गरीबी भुकमरी बेकारी मिटाने के लिए देश के दुखदर्द मिटाने के लिए वो व्यवस्था ही इन सब का कारण है गरी鼻 का, भुक्मरी का, बेकारी का, हमारे दुखतरतों का बने विवस्था में दोश है, विवस्था में खोट है और वो दोश क्या है, राजीव गांदी ने कहा कि इस पूरी व्यवस्था में भयंकर लीकेज है उन्होंने एक शब्द इस्तेमाल किया, लीकेज कहानी कुछ ऐसी है कि एक घड़ा है आपके पास उसमें आप पानी भरना चाहते हैं और जगे जगे से छेद हैं उसमें तो दस साल, बीस साल, पचास साल, सौ साल घड़े को भरते ही रही है कभी नहीं बढ़ेगा क्योंकि छेद हैं उसमें ऐसी हमारी व्यवस्था है कितना भी हम विकास के लिए पैसे को खर्च करते जाएं करते जाएं करते जाएं विकास होगा नहीं क्योंकि व्यवस्था में जगे जगे लीकेज है इसका मतलब इस व्यवस्था को बदलना चाहिए सब्ता बदलने से कोई लाव नहीं होगा हम कहां फसे हैं हम यहां फसे हैं एक पार्टी की सरकाराई दूसरे को बिठा के देखो दूसरे की आई तीसरे को बिठा के देखो तीसरे की आई चौते को बिठा के देखो काम तो सब एक ही तरह से करते है तरीके सब के एक ही जैसे है नाम का फरक है नीतियां सबकी एक ही जैसी है मुझे नहीं लगता कि कोई हिंदुस्तानी ये बात दम ठोक के कह सकता हूँ कि इस सरकार में ब्रष्टा चार कम था उसमें जादा था मुझे तो जितने लोग मिलते हैं वो करते हैं पुरानी सरकार अच्छी थी उसमें कुछ कम था अब तो और जादा और इसके आगे कोई आईगी तो कहेंगे अब और जादा है सीधा सा मतलब है कि जो व्यवस्था चलाने वाली सरकारे हैं दोश और खोट वहाँ पर है जब तक उस दोश और खोट को आप मिटाते नहीं तब तक इस देश में गरीबी बेकारी भुकमरी दूर होती नहीं सत्ता बदलने से कुछ नहीं होता एक को हटाओ दूसरे को बिठाओ दूसरे को हटाओ तीसरे मेरा कुछ ऐसा मानना है कि अगर कोई गाड़ी खराब है तो कितने दिन ड्राइवर बदल के चलाओ गए आप उसे गाड़ी ही खराब है आपने का भई इसको ड्राइवर बना लो उसने चला के देखा उसने का एक पांस साल चला के छोड़ दिया वो गया था खटारा बेकार है अब दूसरे को बना लो तीसरे को बना लो ड्राइवर बदलने से कुछ नहीं होगा गाड़ी को ही बदलना पड़ेगा ये जो व्यवस्था है ना ये गाड़ी के जैसी है 62 साल से हम चला रहे हैं खटारा गाड़ी और ये दुर्भागे से खटारा गाड़ी 62 साल से नहीं 200 साल से चल रही है जब अंग्रेज थे तब वो भी यही गाड़ी चलाते हैं अंग्रेजों के जमाने से ये गाड़ी चल रही है आज तक चल पाई है क्योंकि वो है ही खटारा और अंग्रेजों ने ये गाड़ी बनाई थी अपने हिसाब से अपने चलाने के लिए हमने उसी को चलाने की कोशिश की हम उसे चला नहीं पाए क्यों क्योंकि हमको भी शहूर नहीं है हमारी समस्या ये किये कि हम जिस व्यवस्था में जी रहे हैं वो ही पूरी खराब है कंडम है, दुर्भागे पूर्ण है दोश पूर्ण है, ब्रश्ट है करप्ठ है, जो शब्द आप इस्तेमाल करना चाहें उसको जब तक आप ठीक नहीं करते तब तक सत्ताओं के बदलने से सिंगहसन बदलने से कुछ नहीं होता हम को ये बात समझ में आईए बहुत अध्यन, बहुत अभ्यास करके तो इसलिए भारत स्वाविमान का जो गठन हमने किया उसका पूरा का पूरा एक ही उद्देश है कि इस देश की व्यवस्था में आमूल चूल परिवर्तन करना जड़ से पूरी व्यवस्था को बदलना ये हमारा प्रमुख उद्देश है क्या बदल करना, कैसे बदल करना और कितना बदल करना अब सबसे बड़ा बदल जो हम करना चाहते है वो इस लीकेज का बदल करना चाहते है हम हमारी सरकार को टैक्स के रूप में हर साल लाखों करोड रुपए देते हैं अगर ठीक ठीक बात करूं तो 6,14,000 करोड रुपए हम सरकार को टैक्स के रूप में देते हैं दिल्ली सरकार को राज्य सरकारों की बात करें मद्ध प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आंध प्रदेश वगरा वगरा 35 राज्यों को और राज्य सरकारों को दिया गया कुल पैसा जोड़ दें और केंदर सरकार का भी उसमें जोड़ दें कुल साल में 20 लाख करोड रुपए हम सरकार को देते हैं राज्यों को, केंद्र को, जिला सरकार को, इस्थानिय सरकार अब जिन सरकारों को साल में 20 लाख करोड रुपए लोगों के खून पसीने की कमाई के टैक्स का मिलता हो और वो सरकारें दाट निकालके खीकी करें और हसें कि भैई गरीबी हमसे दूर नहीं होती बेकारी दूर नहीं होती, भुकमरी दूर नहीं होती तो इसका मनें दोश कहीं वहाँ पर है बड़ा हम तो देए रहे हैं अपनी इमानदारी से इस हिंदुस्तान में आज तक के इतिहास में एक समय भी ऐसा नहीं गया जब सरकार ने लोगों का tax माफ किया हो कोई एक साल ऐसा नहीं गया बड़ी बिपत्तियां आई हैं इस देश पर सरकार ने tax कभी माफ नहीं किया है माने हम बरावर इमानदारी से टेक्स दे रहे हैं पहले अंग्रेजों को देते थे अब काले अंग्रेजों को दे रहे हैं दे रहे हैं बरावर पूरी इमानदारी से income tax दे रहे हैं central excise दे रहे हैं value added tax दे रहे हैं local taxes दे रहे हैं road tax दे रहे हैं को कि जब हमने रोड टेक्स दे दिया तो ये टोल टेक्स क्यों देना दिल्ली से कलकत्ता, सडक रास्ते से आप चले जाएं तो हम हिंदुस्तान की सरकार को income tax के रूप में, corporate tax के रूप में, excise duty के रूप में, value added tax के रूप में, sales tax के रूप में, central sales tax के रूप में, road tax के रूप में, toll tax के रूप में, property tax के रूप में, house tax के रूप में, 64 तरह के टेक्स के रूप में हर साल हम 20 लाग करोड दे देते हैं 6 लाग 14 लाग करोड केंदर सरकारों को और बचा हुआ सब राज्य सरकारों को 35 राज्यों में फिर हमारी गरीबी बुकमरी बेकारी क्यों होनी चाहिए इतना टेक्स हम दे देते हैं बीस लाग करोड पता है कितना धन होता है आप गिन नहीं सकते साल भर तक अगर हजार के नोट आपको दे दिये जाएं सम मिलाके बीस लाग करोड की रकम इतनी बड़ी है कि कैलकुलेटर पे लिख नहीं सकते आप फेल हो जाता कैलकुलेटर क्योंकि calculator में 12 अंक आते हैं और इसको लिखने में 16 अंक लगते हैं 20 लिखना उसके आगे 00014 बार 0 लगाना पड़ता है इतनी बड़ी रकम है अगर इस रकम का सोना खरीद ले हम तो ये इतनी बड़ी रकम है कि मद्द्प्रदेश के एक एक राज्य की सड़क को सोने से बना सकते हैं इतनी बड़ी रकम है अब इतनी रकम हमने दे दी केंद्र सरकार को राज्य सरकार को इस्थानिय सरकारों को फिर भी वो गरीबी भुक्मरी बेकारी दूर नहीं कर पाते तो कहां जा रही है ये रकम हो क्या रहा है इसका तब ध्यान में आता है कि और राजीव गांदी ने कहा था कि इस रकम का 85 प्रतिशत तो घूस खोरी लूट खोरी में ही चला जाता है और वो 14C में कहा था हो सकता है 2009 में इस रकम का 90 प्रतिशत घूस खोरी लूट खोरी और ब्रश्टा चार में चला जाता हो 10 प्रतिशत ही काम में आता हो तो हमारे समझ में बात आ गई वो ये आ गई कि इस पूरी की पूरी रकम का इस देश के नेता और अधिकारियों में बंदर बांट होता है घूस खोरी रिश्वत कोरी के नाम और ये बंदर्माट करने वाले नेता और अधिकारी करोड़पती, दस करोड़पती, अरबपती, दस अरबपती, खरबपती, दस खरबपती होते ही जा रहे हैं कुछ नेताओं के बारे में मैं केस स्टडी कर रहा हूँ और पता ये चल रहा है कि आज से पंदरे बीस साल पहले उनके घर में टूटी साइकल नहीं थी और आज उन में से एक एक के पास बीस हजार करोड़, पच्चीस हजार करोड़ की संपत्ती है एक एक के पास कुछ नेताओं पर जब मैंने केस स्टडी की तो पता चला कि बारे तेरे साल पहले वो बंबई के दादर रेलवे स्टेशन पर पालग बेचते थे मैथी बेचते थे, बथुआ बेचते थे मराठी में इसको भाजी पाला कहते हैं, पत्ते वाली सब्जी और आज उन तीनों नेताओं की बंबई में पांच से साथ हजार करोड़ की प्रॉपरटी एक नेता पर मैंने केस स्टडी किया तो पता चला पंद्रे सत्रे साल पहले उसकी जेब में इतना भी पैसा नहीं होता था कि वो चाई खरीद के पी सके आज उस नेता के पास बंबई से पूना तक की सारी जमीन उसने खरीद के रखकी होई बंबई से पूना के बीच की सारी जमीन हजारों हेक्टेयर की जमीन एक नेता के कबजे में ऐसे ऐसे इस देश में हजारों हैं एक दो नहीं और जब नेता लूटेंगे तो अधिकारी पीछे कैसे हटेंगे अधिकारीों ने भी लूटा है इस देश को मेरा जन्मिस्थान उत्तर प्रदेश है उत्तर प्रदेश की सरकार में एक अधिकारी हुआ, उसका नाम है अखंड प्रताप सिंग, चीफ सेक्रेटरी था उत्तर प्रदेश की सरकार का, इससे उचा कोई पद नहीं होता, आईएस अधिकारीों के लिए चीफ सेक्रेटरी के ऊपर कोई पोस्ट नहीं है, वहां आते आ एक अधिकारी के घर और CBI वालों का कहना है कि ये तो उसके कुछ घरों में छापा पड़ा है अभी कई घर तो पता ही नहीं है फिर उत्तर प्रदेश के जो IAS अधिकारी है ना उनकी एक एसोसियेशन है उस एसोसियेशन ने उस अधिकारी को महा भरष्ट आई एस अधिकारी का नाम दे के उसको गोशित किया लेकिन तब किया जब CBI का च्छापा पड़ा उसके पहले नहीं अपनी नाम को बचाने के लिए तब तक वो उसी के साथ चाय पीते थे उसी से कपशप मारते थे अब अपनी जिंदगी में 40 साल चीफ सिकरेटरी रहे 40 साल हालांकि रह नहीं सकता लेकिन 40 साल चीफ सिकरेटरी रहे और उसकी मैक्सिमम तनखा उसको मिलती रहे और एक रुपया भी वो उसमेंसे खर्च ना करे तो उसको कुल 90 लाक रुपय होना चाहिए 400 करोड कहां से आया ऐसे इस देश में हजारों अधिकारी है एक दो नहीं हजारों हजारों तो नेता हैं उनके साथ अधिकारी है लूट में आकंठ डूबे हो है दोनों हाथों से ऐसे लूट रहे है कल्पना नहीं हो सकती आपको मुझे बड़ा अफसोस है ये कहते हुए कि थोड़े साल पहले हम ये सोच के परेशान होते थे डाकू माधो सिंग डाकू मोहर सिंग डाकू जालिम सिंग ये आते थे और घरों को लूट के ले जाते थे तो हम हाय तोबा करते थे ये डाकू मोहर सिंग माधो सिंग जालिम सिंग तो मरे नहीं वो तो सब जिंदा है नाम बदल गए उनके कोई नहीं मरा मुझे तो कई बार लगता है कि माधो सिंग मोहर सिंग जालिम सिंग की आत्मा ही हमारे नेताओं में प्रवेश करना और सड़क चलते नहीं है पार्लेमेंट में बैठे हैं विधाईकाओं में बैठे हैं आपको मालूम है हमारी संसद में 300 से ज़्यादा संसद हैं जिनकी कम से कम इनकम 10 करोड से उपर है 300 से ज़्यादा संसद इस देश की संसद में वरतम ऐसी स्थती इस देश में है तो बात अब समझ में आ रहे हैं वो यह कि 62 साल की आजादी में हमने एक ही काम किया गोरे अंग्रेजों को भगाया काले अंग्रेजों को बिठाया गोरे अंग्रेजों ने लूट कर पैसा लंदन में जमा किया इन काले अंग्रेजों ने लूट लूट कर पैसा स्विस बैंकों में जमा किया बस इतना ही अंतर है बहुर कोई बड़ा अंतर नहीं हमारे नेताओं ने 62 साल खूब पैसा लूटा है विकास के धन का ब्रश्टाचार में डुबोया पूरा पैसा और यही कारण से उनकी संपत्ती दिन दुगनी राथ चोगनी बढ़ी है एक साधरन MLA हो जाता है साधरन MP हो जाता है देखो क्या संपत्ती आती है और MLA MP तो छोड़ दो कॉर्पूरेटर हो जाता है तो देखो कितनी संपत्ती आती है यह सारी संपत्ती आती है आपके मेरे खून पसीने की कमाई के दिये गए टेक्स के पैसे को लूट कर वहां से आती है यह संपत्त तो हमारे देश में यह जो प्रजातंत्र चल रहा है माफ करिएगा यह लूट तंत्र है प्रजातंत्र नहीं है और हर पांच साल के बाद नाटक होता है इस देश में मैं लूटूंगा या तू लूटेगा तै कर ले भाई एक पार्टी होती है सत्ता में जो लूट रही होती है पांच साल से सामने वाली दूसरी तैयार बैटी है कि अब हमारा नंबर है तुमने लूट लिया पांच साल अब हमको दे दो ये गद्दी और वो आपके सामने आते हैं उल्लू बनाने के लिए बही वोट दे दो विकास करेंगे बही 62 साल से तो किया नहीं तुम क्या करोगे फिर कहते हैं जी वोट दे दो आपकी सेवा करेंगे तो सेवा करने के लिए वोट ही क्यों लगता बिना वोट के भी सेवा होती है तो वोट देकर वो सेवा का नाम जो लगाते हैं वो उनको पद चाहिए प्रतिष्ठा चाहिए ताकि लूट में हिस्सा उनका बरकरार रहे मुझे कई बार अफसोस से कहना पड़ता है कि जब आप किसी मेता को एक वोट दे देते हैं तो आप खुद उसको लूट का लाइसेंस दे देते हैं कि जा पांच साल के लिए तेरी मौच जो लूट सके तू लूट अब पास साल आपके पास कोई ताकत नहीं है उसको वापस बुलाने की तो जितना मन में आता है वो लूटता है और उसे मालूम है कि दुबारा चुन के आया नहीं आया तो एक बार में सब घर भर लो तो अभी तो इनकी संपत्ती की जाँच अगर आप करा दें हिंदुस्तान के नेताओं और अधिकारियों की तो आखें फट जाएंगे आपकी मैं बिना नाम लिए कह रहा हूँ एक व्यक्ति इस हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स में स्विस बैंक में उसका खाता है 72,000 करोड रुपए एक व्यक्ति एक व्यक्ति स्विस बैंक में उसका खाता है 72,000 करोड रुपए कल पना कर सकते हैं एक व्यक्ति तो 62 साल आजादी के जो कुछ इस देश में प्रजातंत्र के नाम पर हुआ है उसने लूटा है लोगों के पैसे को, धन को, संपत्ती को और लूट लूट कर विदेशी बैंकों में सुरक्षित रखा है क्योंकि हमारी बैंकों में वो रख नहीं सकते क्योंकि कभी भी इंकम टेक्स की या सी बी आई की रेड पढ़ सकती है तो ले जाकर वो खाता खोलते हैं सुर्जर लैंड में सुर्जर लैंड दुनिया का अकेला एक देश है जहां पर कितने भी लूट का पैसा जमा करो वो पूछते नहीं कि कहां से लाए कितना भी जमा करो कभी नहीं पूछते क्यों क्योंकि उस पैसे पर उनको ब्याज तो देना नहीं तो पूछने का क्या ब्याज देना होता तो पूछते वो ब्याज देते नहीं कितना भी उनके याँ जमा करो वो ब्याज नहीं देते उल्टा जमा करने वाले से सर्विस चार्ज लेते हैं तो जो जमा करता है न वो बैंक को भी आज भरता है बैंक नहीं देता कुछ हो और बदले में बस इतना ही है कि वो गुप्त रखते हैं आपका नाम नहीं बताएंगे बस इतना ही है तो नेता सब ले जा ले जा के लूट का पैसा वहां भरते हैं अब ये जो पैसा वहां रखा हुआ है इसके बारे में जब हमने काफी खोजबीन की आसानी से तो ये पता नहीं चलता क्योंकि सीक्रेसी के कानून है फिर भी पता चल गया कि नेताओं ने पिछले 62 साल में लूट लूट कर स्विस बैंकों में 72 लाख 80,000 करोड जमा करके रखा हुआ है और सुट्जर लेंड के अलावा कुछ और देश हैं दुनिया के वहां पर करीब 35 लाख करोड रखा हुआ है कुल मिलाकर 110 लाख करोड रुपया इस देश के खून पसीने की कमाई का विकास के लिए जो खर्च होना चाहिए था वो लुट कर विदेशी बैंकों में पहुँच गया है इस से हमें पता चलता है कि देश किस दिशा में जा रहा है ये जो धन गया लुटने के बाद ये विदेशी बैंकों में जमा हो गया अब अफसोस की बात क्या है कि इस पूरे धन पर हमको तो कुछ फाइदा नहीं है देश को जहां जमा है वो इस पैसे को गुमा रहे स्विस बेंकों में जो पैसा जमा कर दिया अपने नेताओं ने या अधिकारियों ने स्विस बेंक वाले वो दुनिया भर को करजे में दे रहे हैं करजे का ब्याज ले रहे हैं ब्याज मजे से खा रहे हैं और जिन्होंने जमा किया उनसे सर्विस चार्ज ले रहे, कितने होश्यार लो respect एक बार इस देश में शुट醉ल लेंड के प्रसिडेंट आए थे दिल्ली में उनकी प्रेस कॉन्फरेंस होई तो इस प्रेस कॉंफरेंस में उन्होंने कहा पूछा नहीं किसी ने उन्होंने खुद कहा उन्होंने कहा कि भारत जैसे देश को गरीबी का रोना नहीं रोना चाहिए और भारत जैसे देश को दुनिया में किसी के सामने भीक नहीं मांगनी चाहिए तो पत्रकारों ने पूछा क्यों तो उन्हें का आपके लोगों का इतना पैसा हमारे यहां रखा है अब उसी को आप वापस मगा लो तो आपको तो करज लेने की जरूरत ही नहीं है भीक मांगने की जरूरत नहीं है किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत ने तो पहली बार पता चला जब सुर्जर लेंड के प्रेसिडेंट ने दिल्ली में आकर ये कहा तब पता चला फिर हमारे जैसे लोग लग गए इस ख़बर के पीछे तो धीरे धीरे सब बात खुली और ये बात खुली तो इसमें कई तरीके से हमने वेरिफिकेशन किया वेरिफिकेशन कैसे किया जिन नेताओं ने वहाँ खाते जमा किये हैं जिन अधिकारियों ने पैसे जमा किये हैं वो कौन है उनके नाम क्या है पता कैसे किया जाए क्योंकि सुर्जर लेंड नाम बताने को तैयार नहीं, वो ये कहता है कि भारत सरकार अगर हमसे संदी करे तो हम नाम बताएंगे, ऐसे नहीं बताएंगे, तो हमें पता करना है, तो हमने फिर दूसरा रास्ता अपनाया, रास्ता क्या अपनाया, हमने ये जानकारी लेने की कोशिश की कि हिंदुस्तान से ये पता लगो क्योंकि सुर्जरलेंड जाने के लिए एरपोर्ट से ही जाना पड़ता है हवाई जहाज इस्तेमाल करना पड़ता है पानी के जहाज से जा नहीं सकते हैं क्योंकि रास्ता नहीं हवाई जहाज ही एक रास्ता है और एरपोर्ट इस देश में कितने हैं वो पक्के हैं दिल्ली है मुंबई है बैंगलोर है जहां से सुर्जर लेंड की फ्लाइट छूटती है उन एरपोर्ट से कौन कौन जाता है उसकी सूची निकल वाई हमें फिर उसमें से छाटना शुरू किया कि कितने ऐसे लोग हैं जो यात्रा करने के लिए आनंद लेने के लिए सुर्जर लेंड जाते हैं हनी मून बनाने जाते हैं कितने ऐसे लोग हैं जो सुर्जर लेंड का सौंदर है देखने के लिए जाते हैं तो जब सूची में छाटना शुरू किया तो बहुत थोड़े से हैं क्योंकि जो भी तो अपना पंच मड़ी है उससे सुन्दर तो जम्मु कश्मीर है उससे सुन्दर तो उत्तरा खंड है उससे सुन्दर तो हमारे देश का बहुत सारा इलाका है और वो यह कहते हैं कि दो गंटे की कार चलाओ देश खतम हो जाता है दूसरे देश में घुश जाओ इतना छोटा जाना देर घूम भी नहीं सकते हर दो तीन गंटे की ड्राइब में देश की सीमा खतम हो जाती तो पता चला कि जो यात्रा करने के लिए जाते हैं वो आठ दस परसेंट हैं वो बार बार नहीं जाते फिर ये बार बार जाने वाले कौन है हर महीने जाते हैं महीने में दो बार जाते हैं कोई तो हफ़ते में एक दो बार चले जाते हैं कोई दो तीन महीने में जाते हैं इनकी सूची बनाई तो पता चला वो असी हजार लोग हैं जो बार-बार सुट्जर लेंड जाते हैं बार-बार जाते हैं कभी-कभी तो एक महीने में चार बार चले जाते हैं और उस सूची में ऐसे बड़े-बड़े नाम है कि जब खुलेगा तो आपकी आत्मा हिल जाएगी अंदर से आप कहेंगे औरे इनको तो हम बड़ा पवित्र मानते थे अच्छा मानते थे ये भी सुट्जर लेंड जाते हैं ऐसे ऐसे नाम है आपको एक बात बताता हूँ कि जब हमारे हाँ कोई सरकार गिरती है न और नई सरकार आती है तब सबसे ज़्यादा जाते हैं क्योंकि नई सरकार बनानी है तो रकम चाहिए कि नहीं चाहिए MPs को खरीदना है MLA को खरीदना है तो रकम कहां से आएगी वहीं से निकाल के लागते है और इनमेंसे कुछ तो ऐसे हैं जो गए स्विट्जर लेंड अपनी रकम निकालने के लिए कुछ नेता ऐसे भी हुए है नाम नहीं लेता उनका दो नेता बड़े प्रमुख इस देश में हुए हैं जिनके जॉइंट अकाउंट थे स्विट्जर लेंड दोनों ने मिल के खोला अब परिणाम क्या हुआ कि एक नेता ने दूसरे को बिना बताय सब निकाल लिया बताया ने निकाल लिया और उस एक नेता ने अपने नाम से किसी दूसरी बैंक में ट्रांसफर कर दिया अब दूसरा नेता जब मुख्यमंत्री के पद से उतरा तब उसको याद आई कि मेरा तो खाता भी है तो गया तो पता चला रकम तो गया अब परिणाम जानते हैं क्या हुआ बैंक की लिफ्ट में ही हरट अटेक आया और वो मर गया वहाँ उसकी लाश यहाँ पर आई थी और वो मुख्यमंत्री पद पर बैठा हुआ व्यक्ति था इस देश ऐसे भी किस्से हैं कि दो नेताओं ने जॉइंट एकाउंट खोले एक ने सब निकाल लिया पता ही नहीं चला तो ये सब घोटाले बाजी घपले बाजी करने वाले हमारे नेता और उनके साथ अधिकारी इन्होंने 62 साल देश के विकास का लूट लूट कर सारा पैसा वहां रख दिया वो रकम अब 72,80,000 करोड हो गई 80,000 एकाउंट का तो पता चल चुका है हो सकता है 10,000 और निकले क्योंकि ये सूची अभी खतम नहीं हुई है आप बोलेंगे जी बताओगे कब थोड़े दिन बात बताएंगे अभी तो हम तैयारी कर रहे हैं तैयारी क्या कर रहे है हमारी कोशिश ये है कि पहले ये सारा धन वापस आ जाए फिर इनका नाम उजागर हो, हमारी कोशिश ये है इसलिए हम बताएंगे तो सही थोड़े दिन के बाद अब वो थोड़े दिन साल बर हो सकता है दो साल हो सकता है डाई साल हो सकता है कुछ भी हो सकता है और दूसरा हमारी कोशिश यह है कि सुप्रीम कोर्ट बताए इसको हम क्यों बताए संसत बताए इसको हम क्यों बताए हम संसत को मदद करेंगे कि देखो ये सूची है आप क्रॉस वेरिफिकेशन कर लो सरकार को देने को हम तयार हैं सरकार जिस दिन मांगेगी दे देंगे सरकार गोशना करें न ये लोग है संसत गोशना करें सुप्रीम कोट कहें ये लोग हैं हम तो जब कोई नहीं कहेगा तब कहेंगे ये लोग हैं तब तक हम कोशिश करेंगे कि इन सब को सुधरने का मौका दें और ये इमानदारी से अपने पैसे वहां से निकाल कर भारत में वापस लाएं इसी काम के लिए भारत स्वाविमान अभ्यान हमने शुरू किया है ये हमारे अभ्यान का सबसे प्रमुख उद्देश है जिसके लिए ये बना है आपने स्वामी रामदेव जी का व्याख्यान सुना हो तो बार बार वो कहते हैं ब्रश्टा चार की समापती आर्थिक और राजनेतिक हमारे एजन्डे में सबसे उपर है हम चाहते हैं ब्रश्टा चार खतम हो और ब्रश्टा चार के लिए जो लूट हुई है 62 साल ये लूट का लाव देश को वापस मिले जिससे देश वंचित हो गया आप बोलेंगे ये कैसे होगा क्या ये पैसा वापस आएगा क्या देश को फिर मिल पाएगा क्या इससे देश का विकास हो सकता है आएगा अगर आप चाहेंगे तो हमने चाहा है और आपको बताया है अब आप भी चाहा लेंगे तो आजाएगा कैसे आ जाएगा हमारे देश की संसत के पास इस पैसे को वापस लाने की ताकत है और हमारे देश के सुप्रीम कोट के पास भी इस पैसे को वापस लाने की ताकत है मैं आपको एक पुरानी बात बताता हूँ आपको याद है एक प्रधानमंत्री हुए उनका नाम था पीवी नरसिम्माराग उनके जमाने में कि यूरिया घोटाला हुआ था मालूम है 133 करोड रुपए का एडवांस पेमेंट हुआ यूरिया का एक दाना भी देश में नहीं आया ये था यूरिया घोटाला पैसे दे दिये यूरिया नहीं आया पेमेंट हो गया यूरिया नहीं आया जब जांच हुई तो पता चला कि बहुत बड़ा घोटाला है और वो 133 करोड का जो पेमेंट हुआ वो सुट्जरलेंड की बेंक में जाके जमा हो गया तब दिल्ली के हाई कोर्ट में और बाद में भारत के सुप्रीम कोर्ट में दो याचकाएं दायर हुई Public Interest Petitions और उस पर हाई कोर्ट का फैसला आया फिर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया कि यूरिया के पेइमेंट में जो पैसा गया वो भारत की राश्ट्रिय संपत्ती है तो या तो यूरिया आना चाहिए या पैसा वापस आना चाहिए सुप्रीम कोट के इस फैसले के आने के 15 दिन के अंदर 133 करोड रुपया स्विट्जरलेंड से भारत में वापस आ गया हमारा ये कहना है कि अगर यूरिया घोटाले का पैसा आ सकता है तो सभी घोटालों का पैसा आ सकता है और अगर सुप्रीम कोट यूरिया घोटाले के पैसे को राश्ट्रिय संपत्ती गोशित कर सकता है तो आजादी के 62 साल में जितने घोटाले हुए हैं सबी के धन को राश्ट्रिय संपत्ती गोशित कर देना चाहिए तो इसको वापस लाने का एक उपाय है कि ये धन राश्ट्रिय संपत्ती गोशित हो जाए आप बोलेंगे इसमें मामला क्या है? मामला सीधा सा ये है कि अंतर राश्ट्रिय कुछ कानून है उन में से एक ये है कि किसी भी देश का राष्ट्री अधन दूसरे देश में जमा नहीं हो सकता ये अंतर राष्ट्री नियम है सब देश इसका पालन करते हर देश का राष्ट्री अधन उसी देश की बैंकों में जमा हो सकता भारत का राश्ट्री धन भारत की बैंकों में जमा होगा पाकिस्तान का पाकिस्तान की बैंकों में ये नहीं हो सकता कि भारत का धन राश्ट्र का स्विट्जलेंड में जमा हो जाए तो इसका हमें लाव उठाना है हमें क्या करना है या तो हमारे सुप्रीम कोर्ट में हम मुकदमा करें भारत स्वाइबान की तरफ से उसकी तयारी हम कर रहे हैं जन हित याज का पबलिक इंट्रेस्ट पिटिशन कि ये 72,80,000 करोड जो गया 62 साल में ये भारत की राश्विय संपत्ती है और कोर्ट में हम आसान इसे सिद्ध कर देंगे इसमें देर नहीं लगेगे क्यों हम तो नेताओं की जनम कुंडली कोड के सामने रखेंगे कि देखो 15 साल पहले इनके पास क्या था अब क्या है 10 साल पहले क्या था अब क्या है 20 साल पहले क्या था अब क्या है पूछ लो इनको बुला बुला के और मैं एक सची बात बताता हूँ आपने एक नाम सुना अब्दुलकरीम तेलगी वो एक आदमी ने 36,000 करोड का गोटा ला किया 36,000 करोड का इस्टांप गोटा उसका नार्को टेस्ट हुआ उसने 19 नेताओं के नाम बताए 19 और उसमें और 11 नाम ऐसे हैं जो महराष्ट की राज्य सरकार में मंत्री तीन केंदर सरकार में मंत्री और बाकी दूसरे नेताओं तो अब्दुलकरीम तेलगी ने सब के नाम बता दिये अब सरकार की हालत खराब ये हो रही है कि उनको उजागर कैसे करे क्योंकि सरकार उनके समर्थन से चल रहे है अब सरकार इंतिजार कर रहे है कि अब्दुलकरीम तेलगी मर जाए हाँ सरकार ही प्राटना कर रहे है कि ये मर जाए और मामला रफा दफा हो जाए जिनके नाम है वो वहीं दबे रह जाए वो उजागर ना होने पाए ये है इस्ति तो मतलब कहने का ये है कि कोई अब्दुलकरीम तेलगी 36,000 करोड का घोटाला तब कर पाता है जब उसको 19 नेताओं का समर्थन और सहयोग मिलता है मतलब सीधी सी बात है कि इस देश में चोरी और डखेती करने वालों को राजनेतिक संरक्षन मिलने के बाद ही वो करते हैं या इनका ही करवा देंगे तो सब के नाम निकलाएंगे नाम निकालना कोई महत्तु की बात नहीं है महत्तु की बात यह है कि इन्होंने जो लूटा हुआ धन है वो वापस आना चाहिए वो देश का धन है राश्ट्र का धन है देश के हित में काम उसको होना चाहिए तो इसके लिए एक रास्ता तो हमने अपना हर साल 18-20दार करोड का नुकसान करते हैं फिर हम माईका बेचते हैं उसमें भी यही नुकसान होता है हम बहुत बड़े पेमाने पर हिंदुस्तान से चूना पत्थर बेचते हैं चूना पत्र आप समझते हैं कैल्शियम जिससे चूना बनाते हैं दुनिया के देश हमसे खरीदते हैं क्योंकि उससे सीमेंट बनता है उसमें भी यही नुकसान होता है गेहूं बेचते हैं तो यही नुकसान होता है आपको सुनकर ताजुब होगा कि बास्मती चावल आप बजार में खरीदें तो आपको 50 रुपई किलो से कम नहीं मिलेगा यही बास्मती चावल रुपई का अवमूलियन होने के कारण 2 रुपई किलो में चला जाता है अमेरिका यही बास्मती चावल चीनी हम बेन बनाते हैं इस देश में दो तरह की चीनी बनती है एक तो छोटे दाने की और एक बड़े आई क्यूब वाली जो चीनी होती है ना बहुत महंगी होती है 35-40 रुपई किलो की लेकिन अवमुलियन के कारण 6-7 रुपई किलो में ही बेचनी पड़ती है हर साल हम जो निर्यात करते हैं ना उसमें लाकों करोड़ों रुपई का घाटा होता है हमारा एक साल का निर्यात करीब 5 लाक करोड़ों रुपई का है इस समय अगर रुपया और डॉलर बराबर हो तो यही निर्यात 200 लाक करोड़ों का होता है एक साल इतना नुकसान हम उठा रहे हैं तो ये नुकसान अब हम जादा दिन नहीं उठाना चाहते हैं हम चाहते हैं कि रुपिया और डॉलर बराबर हो जाए रुपिया और डॉलर कब बराबर होगा जब हमने लिया हुआ विदेशी कर्ज चुका दिया जिस दिन हम विदेशी कर्ज चुकाएंगे रूपिया डॉलर बराबर हो जाएगा रूपिया डॉलर बराबर होते ही निरियात की आमंदनी पचास गुनी बढ़ जाएगी और आयात का खर्चा पचास गुना घट जाएगा और दोनों मिला दें तो ये देश तो 2-3 साल में ही सोने की चुड़िया हो जाएगा चीन तो हमसे टककर नहीं ले पाएगा इतना आगे हम निकल जाएगा दुनिया में ये कहा जाता है चीन सबसे तेजी से विकास करने वाला देश है अमेरिका भी चीन से अब पीछे रह गया है हम चीन के आगे निकल जाएंगे क्योंकि हमारे पास trade surplus होगा deficit नहीं होगा और कुछ बात बताता हूँ अगर रुपिया डॉलर बरावर हुआ तो आपकी जिंदगी में क्या परिवरतन आएगा जो चीजें आप बजार से खरीद रहे हैं सब सस्ती हो जाएंगे जो डीजल आप इस समय खरीदते हैं 35 रुपई लीटर ये हो जाएगा 10 से 12 रुपई लीटर जो पेट्रोल आप खरीदते हैं 50 रुपई लीटर ये हो जाएगा 17-18 रुपई लीटर जो रसोई गैस का सिलिंडर आप लेते हैं साड़े तीन सो रुपए का ये हो जाएगा पैतालीस रुपए का जिस लड़के या लड़की को इंजिनिरिंग पढ़ाने में आपका धाई तीन लाग खर्च होता है वो पच्छी सदार में ही इंजिनिरिंग पढ़ लेगा जिसको मेडिकल के एग्जामनेशन से लेके डॉक्टर बनाने तक पांस साथ लाग खर्च होता वो मुश्किल से पचास उदार के खर्चे में हो जाएगा आप अगर दिल्ली से नुई यॉर्क जाएं और नुई यॉर्क से वापस दिल्ली आएं मुश्किल से साथ आठ हजार रुपए में आपका किराया हो जाएगा जो इस समय नब्बे हजार तक खर्च होता है सारी कीमतیں गिरेंगी क्योंकि रुपए की कीमत बढ़ेगी डॉलर की कीमत गिरेगी और भारत की जो संपत्ती है अंतर राश्ट्री बजार में पचास गुनी जादा हो जाएगी इसी कीमत पर आमंदनी पचास गुनी बढ़ जाएगी हमारे सब चीजों में बढ़ुत तरी होगी अगर रुपया और डॉलर बराबर हो और ये तब बराबर होगा जब हम कर्ज वापस करें कर्ज वापस तब करेंगे जब 18 लाग करोड हमारी जेब में हो ये आएगा कहा से ये सुस बैंक का पैसा वापस लाने के बाद ही आएगा तो एक तो उस पैसे से कर्ज चुकाना है दूसरा गाओं का विकास करना है गाओं का विकास करने में 50 लाग करोड चाहिए कर्ज देने में कर्म से कम हमको 18 लाग करोड चाहिए तो करीब करीब आप समझ लो 68 लाग करोड, 70 लाग करोड खर्च हो जाएगा फिर भी हमारे पास करीब करीब 60 लाग करोड बचेगा और उस 60 लाग करोड को अगर हम fix deposit में रख दें भारत माता के नाम से fix deposit कर दें और 10% का ब्याज उस पर मिलता रहे तो साल का ब्याज करीब 76 लाग करोड का होगा माने पूरा बजट हम बना सकेंगे बिना एक पैसा किसी पर tax लगाए हुए पूरी अर्थ व्यवस्था को tax free कर सकते है टेक्स सब हटा सकते हैं income tax हटा सकते हैं, corporate tax हटा सकते हैं, central excise हटा सकते हैं नारे tax खतम कर सकते हैं और tax खतम होते ही, हरची 70% सस्ती हो जाएगा जो पैन आपको अभी दस रुपे का मिलता ये तीन रुपे का हो जाएगा जो घड़ी आपकी 300 रुपे की है, ये 100 रुपे की हो जाएगा हरची 60-70% सस्ती होगी tax हटते ही तो देश चलाने का खर्चा कहा से आएगा टेक्स नहीं लगाएंगे तो हमने बता दिया स्विस बेंक के बचे हुए पैसे को fix deposit में रख दो साल के भी आज से देश चल जाएगा और दूसरा एक रास्ता है अपने पास कि सब tax खतम कर दो एक tax लगाओ सिर्फ transaction tax और वो भी total transaction का 2% सिर्फ हमारे देश में बैंक में लेंदेन होता है साल में महिने में और हर दिन चेक और ड्राफ्ट के द्वारा जो लेंदेन है वो 1,25,000 करोड हर एक दिन का है साल का लेंदेन चार सो लाग करोड का है और कैश का लेंदेन इसमें जोड़ दें तो वो चेक और ड्राफ्ट से ज़्यादा आपको मालूम है हम कैश में transaction ज़्यादा करते हैं चेक और ड्राफ्ट की तुलना सारे टाम हम cash में करते हैं सबजी cash में खरीदते हैं अपने घर की नौकराणी को cash में पैसा देते हैं कोई check से नहीं देता कोई draft से देता है नौकरों को, नौकराणीों को सब cash में देते हैं सबजी खरीदते हैं, दुकान पे जाते हैं सब cash में करते हैं मने चेक से ज़्यादा हमारा कैश का विवहार है तो कैश के विवहार को या तो चेक में ले आओ या सारे विवहार को ऐपन कर दो वाइट कर दो और ये वाइट कब हो जाएगा आप income tax हटादो ये सारा विवहार अपने आप ऑपन हो जाएगा सब white हो जाएगा ये छुपाना तब पड़ता है जब income tax का डर रहता है आप income tax हटा दो डर खतम हो जाएगा income tax इसलिए भी हटाना जरूरी है कि अंग्रेजों के जमाने का लगाया हुआ tax है वो हमारा नहीं है 1860 में अंग्रेजों ने ये tax लाया था और अंग्रेजों की योजना ये थी कि भारतवासियों से लूट लूट कर पैसा लंगन लेके जाना है इसलिए ये tax उन्होंने लगाया था अंग्रेजोंने tax पता है कैसे लगाये थे वो ये कहते थे कि भारत का आदमी कोई भी चीज़ का उतपादन करे तो उसके उतपादन पर ही tax लगा दो excise duty फिर उस उतपादन को वो बेचने के लिए बजार में जाए तो बेचने पर tax लगा दो sales tax फिर बेच कर मुनाफ़ा कमाए तो उसके मुनाफ़े पर tax लगा दो income tax फिर उस सामान को एक गाओं से दूसरे गाओं में लेके जाए तो दोनों गाओं में tax लगा दो एक में entry tax एक में exit tax फिर अंग्रेजों की सड़क पर से लेके जाए तो वहाँ tax लगा दो total tax फिर octroy लगा दो ऐसे करके बीसियों tax उन्होंने प्लैन किये आजादी के 62 साल के बाद ये tax क्यों चलने चाहिए क्योंकि अंग्रेजों ने तो लूटने के लिए लगाए थे तो हम खतम करना चाहते हैं साने tax खतम कर दो हिंदुस्तान का हर आदमी इमानदार हो जाएगा क्योंकि बेईमानी इस देश के लोगों को tax department ने सिखाई है इस देश का आदमी बेईमान नहीं है ये तो income tax, central excise, sales tax के departments हैं और कानून है जो बेईमान बनाते हैं इस देश के लोगों को आपने 100 रुपिया कमाया उसमें से 35 रुपए income tax में दे दिया तो 65 रुपए आपका white है नहीं दिया तो 100 रुपए black है रुपिया तो रुपिया है वो black and white नहीं होता ये तो कानून गलत है जो कुछ पैसे को white कहता है कुछ को black कहता है और इस कानून का दुश्चकर पता है कि इतना खतरनाक हो गया है कि इस देश की अर्थ व्यवस्था में जो कुल उत्पादन होता है जिसको GDP कहते हैं जो 48 लाग करोड का है उसका 70 प्रतिशत हिस्सा black economy में चलता है 36 लाग करोड रुपए black में चलता है इस देश में गूमता है और लोग black में transaction कर क्यों रहे हैं income tax के डर के कारण लोगों ने पैसा छुपा के क्यों रखा हुआ है income tax के डर के कारण हटा दो income tax लोगों ने जितना पैसा छुपा के रखा हुआ सब बाजार में आ जाए और सारा transaction white में हो जाएगा हर आदमी इमांदार है और इमांदार इसे जीना चाहता है tax लगा दो तो साल का एक कठा होता है रुपया 18,20,000 करोड जो इस समय के collection से तीन गुना जादा है सारे tax हम खतम कर दे और 18,20,000 करोड हम में मिले तो हम तो budget 18,20,000 करोड का बनाएंगे अभी तो 10,00,000 करोड का बनता है बिना किसी से भीक मांगे हुए बिना किसी से दान मांगे हुए अपने पैरों पर इस देश को खड़ा करेंगे स्वावलंबी बनाएंगे और जो स्वावलंबी होता है वही स्वाभिमानी हो सकता है हमें एक स्वाभिमानी भारत का निर्मान करना है इसलिए भारत स्वाबिमान अभियान हमने शुरू किया है और इस स्वाबिमानी भारत के निर्मान का ये रास्ता है अब आप बोलेंगे जी हम क्या करें आप इसमें हमारी मदद करो तब ही ये होगा आपकी मदद के बिना नहीं होगा हम अगर अकेले कर लेते इस काम को तो मैं हरिद्वार से 2000 किलोमीटर चलके आपके बीच में नहीं आता अकेला अगर कर लेता मैं इस काम को या स्वामी रामदेव जी कर लेते अकेले तो मैं नहीं आता क्या जरूरत है हम अकेले नहीं कर सकते क्यों क्योंकि प्रजात अंत्र में कोई भी काम करवाना हो तो बहुमत चाहिए हमको इस काम के लिए बहुमत चाहिए तो आप हमारा बहुमत बने कैसे हमारी ताकत बने ताकत आप हमारी कैसे बनेंगे हमारे इस अभियान में आप जुड़ जाएं जुडने का रास्था क्या है बहुत सरल है इस अभियान में सदस्य बनने के लिए एक फॉर्म है वो भर दें यहां की जो इस्थानिय समीती है ना होशंगबाद की पतंजली योग समीती ये आपको फॉर्म दे देगी भारस वाहिमान समीती से फॉर्म ले लीजे ये अजय भा और असाधारन बनना है तो ग्यारे सुरोपे देना तो मेंबर्शिप आप कर दीजे तो हमें थोड़े फंड्स मिल जाएंगे काम करने के लिए और आप हमसे जुड़ जाएंगे हमारी शक्ति जैसे जैसे बड़ी होती जाएगी ये सब काम हम आसानी से करा लेगे क्यों संग्हे शक्ति कल योगे कल योग में संगठन की शक्ति ही बड़ी होती है सत्योग जब होता हो तब राजा की शक्ति बड़ी होती थी अब कल योग में संगठन की शक्ति बड़ी है तो हमें संगठन की शक्ति खड़ी करने हैं हमें 5 करोड, 7 करोड, 10 करोड लोग ऐसे जमा करने हैं हिंदुस्तान की सभी राजनेतिक पार्टियों के पास कुल मिलाकर 4 करोड सदस्य है सब के पास बीजेपी कॉंग्रेस जनतादल CPM CPI समाजवादी पार्टी बहुजन समाज पार्टी 48 पार्टियों के पास 4 करोड मेंबर हैं हमारी कोशिश है कि 5 करोड हमारे पास हो जाएं वो 48 एक तरफ हो जाएं तो भी हमारी लाइन उनसे बड़ी होगा और जिस दिन 5 करोड हो जाएंगे तब इनकी नाक में हम नकेल डाल देंगे ये सब वही करेंगे जो हम कहेंगे कुछ और कर ही नहीं सकते हम डिक्टेशन देंगे और ये नियम बनाएंगे नीतियां बनाएंगे ऐसी इस्थिती हम इस देश में लाना चाहते सरकार किसी की भी हो हमें कोई फरक नहीं पड़ता बीजेपी की या कॉंग्रेस की हम बताएंगे ये कानून बनाओ तो वो बनाएंगे हम कहेंगे ऐसी नीति चलाओ तो वो चलाएंगे नहीं चलाएंगे कान पकड़के उतारेंगे दूसरे को बिठाएंगे हम नहीं बैठेंगे वहां जाएंगे भारत स्वाविमान का इस पश्ट कहना है कि हमें सत्ता और सिंगासन नहीं चाहिए लेकिन हमारा दूसरा भी इस पश्ट कहना है कि सत्ता और सिंगासन पर बैठे हुए लोग अगर इसी मद में चूर रहें लूटते रहें घोटाले करते रहें ब्रश्टाचार करते रहें तो एक मिनट उनको चैन की नीत सोने नहीं देंगे हो वो अब खवरदार हो जाएं और सावधान हो जाएं इसी के लिए ये सारा अभ्यान है तो आप हमारे संगटन से जुड़िए थोड़ी हमारी ताकत बड़ी होगी और इस ताकत की ताकत पर या इसके दम पर ये काम हमें करना है पूरे देश में और एक छोटी सी अपील कहके मैं खतम करता हूँ मेरी बात को फिर आपके प्रशनों के उत्तर दूँगा कि आप अपने व्यक्तिकत जीवन में भी एक काम करें उससे भी देश को थोड़ा फाइदा हो जाए तो अच्छा है ये तो हम सार्विनिक जीवन में जो करेंगे वो बात मैंने जई आपके व्यक्तिकत जीवन में थोड़ा बदलाव करें थोड़ा चेंज करें इस देश के फाइदे के लिए क्या बदलाव करें आप पूछेंगे तो सीधी सी बात है कर्ज बहुत है देश पे अब जब ज़्यादा कर्ज हो जाता है किसी देश पे तो क्या करना चाहिए इसको ऐसे सोचने की कोशिश करिए हमारे घर पर बहुत कर्ज हो गया अब हम क्या करें तो हम दो ही काम करेंगे या तो घर के खर्चे घटाएंगे या घर की आमंदनी बढ़ाएंगे दो ही काम करेंगे घर के उपर अगर कर्ज बढ़ता है तो घर के खर्चे घटाते हैं और आमंदनी बढ़ाते हैं तो देश हमारा बड़ा घर है इसके उपर बहुत कर्ज हो गया है तो देश के खर्चे घटाईए और देश की आमंदनी बढ़ाईए ये मेरी आपसे व्यक्ति का तपील है तो आप बूलेंगे इसके लिए क्या करें इसके लिए अपनी जिंदगी में थोड़ा बदलाओ करिए थोड़ा थोड़ा जादा ने देश का खर्चा घटाना मने एक-एक देश का नागरेक उसका खर्चा घटाना तो कहां से खर्चा घटेगा तो आप अपनी जिंदगी को सबेरे से शाम तक देखिए आप क्या-क्या फाल्तू खर्चा ऐसा कर रहे हैं जिसको बचाया जा सकता है फालतू खर्चा क्या क्या कर रहा है तो मैं आपको बता सकता हूँ क्या क्या फालतू खर्चा आप कर रहा है जिसके बिना आपका जीवन बहुत अच्छे से चल सकता है ना खर्च करें वो पैसा तो भी जीवन चल सकता है सबसे बड़ा फालतू खर्चा ये जो देश कर रहा है चाय पीने में सबेरे से लेके शाम तक हम जितनी चाय पी जाते हैं एक साल में वो 70 करोड किलोग्राम होती है और एक किलो चाय डेड़ सो रुपई की आती है तो 70 करोड किलोग्राम चाय को गुणा करेंगे तो 90 हजार करोड से उपर का बिल बैठता है चाय पीने का इस देश का ऐसे मूर्ख लोग हैं इस देश में उठते ही चाय हाँ कुछ भी काम बाद में करेंगे चाय पहले पीएंगे संडास और टटी भी बाद में जाएंगे चाय पहले पीएंगे कहते हैं टटी उतरती नहीं बिना चाय पीएंगे उठते ही चाय पीएंगे और सोते चाय और सरकारी अवदफ्तरों में तो चाय के अलावा कुछ होता ही नहीं है जब कभी चले जाओ कहा गया भई आदमी चाय पीने गया कहा गया चाई पीने गया सारे रिश्वत के काम चाई के नाम पर सारे घूस खोरी के काम चाई के नाम पर चाई पीने चलो दे दो पैसे वो कहते है ना कोई भी करमचारी कहगा जी चाई पीने चलो समझ लो पैसे मांग रहा है तो खर्चा पानी सब चाय के नाम पर ये चाय बंद करो और ये चाय इसलिए बंद करो कि ये हिंदुस्तानी नहीं है अंग्रेजों की लाई हुई है अंग्रेजों के पहले इस देश में कोई चाय पीता नहीं था क्योंकि हमें जरूरती नहीं चाय पीने की चाय तो गरम देश के लोगों को पीने की चीज है क्योंकि गर्मी लाती है, बलड प्रेशर बढ़ाती है ठंडे देश तो यूरोप और अमेरिका और कनाडा के हैं हम तो गरम देश वाले हैं, हम क्यों पीएं? हम तो दूप पीएं, दही पीएं, लसी पीएं, छाज पीएं, मठा पीएं, नीबू की शिकंजी पीएं, नारियल का पानी पीएं, संत्रे का रस पीएं, मुसमी का रस पीएं अपने पास तो पीने के लिए इतनी चीज़े हैं, हम को क्यों पीना चाएं? आयर वेद में चाए निशिद है, आपको मुख, और आप इसे बार बार पीते हैं, तो बड़ा नकसान हैं, पेट की ऐसी तरह के रोग पैदा होंगे, और उन रोगों से लडने के लिए फिर आपको और हजारों करोड करोड खर्च करूएंगे, तो चाए पियो, उसमें 70,000, 90,000 करोड़ खर्चो फिर चाय से जो रोग पैदा हो उसमें और हजारों करोड़ खर्चो क्यों फाल तू करच कर रहे हैं बंद कर दो जरूरत नहीं है इसको पी नहीं और ये नशा है रोज पियो फिर एक दिन ना पियो तो सिर में दर्द होता है नशा है बिलकुल ये शराप की तरह का बंद करो इसको आप आप मत पियो किसी महमान को भी मत पिलाओ हाँ जो आप नहीं करो तो महमान को क्यों करवाना तो फिर आप बोलोगे फिर क्या करें विकल्प मैं बताता हूँ दूद पियो मैंने एक दिन हिसाब लगाया कि 90,000 करोड की जो हम चाय पी रहे हैं इतने ही करोड का दूद पी लें 90,000 करोड का तो देश की तो दशाई बदल जाए 90,000 करोड का दूद पियेंगे तो 20 करोड गाय पालनी पड़ेगी तब इतना दूद आएगा और जो 20 करोड गाय पालनी पड़े तो गाय का कतल आज और अभी से बंद कराना पड़ेगा तब ही 20 करोड गाय बचेगी नहीं तो नहीं बचेगी तो कतल होने के लिए जो गाय जा रहे है ये रुख जाएगी और ये जो गाय 20 करोड हो गई हर गाय साल में कम से कम एक बच्छडा या एक बच्छिया देती है तो कितने बैल हो जाएंगे और इतने बैल हो गए तो खेती के काम आएंगे तो ट्रेक्टर खतम हो जाएगा डीजल का खरचा पूरी तरह से बंद हो जाएगा किसानों का और जो बैल और गाय बढ़ गए तो गोबर बहुत हो जाएगा और गोबर इतना हो जाएगा कि हर खेत में डालने के लिए मिल जाएगा यूरिया खरीदना नहीं पड़ेगा डीएपी डालना नहीं पड़ेगा यूरिया डियेपी का 4800 करोड का खर्चा बच जाएगा और जो गाए बेल बहुत हो गए तो उनका मूत्र भी बहुत होगा उस मूत्र को इकठा करके छड़कते रहें तो फसल पे कीड़े नहीं आएंगे तो कीड़े मारने की जो दवाएं डालनी पड़ती है एंडोसलफान, मेलाथियान, पेराथियान, बेंजीन, एकसाकलॉराइड ये सब बंद हो जाएंगी इसका दो लाक करोड और बच जाएगा देश को कितने फाइदे हैं देखुआ बस एक काम करो चाए मत पियो दूद पियो दूद एक कब दूद पिलो और आप दूद पियोगे तो पैसा किसी किसान के ही हाथ जाने वाला है चाए पियोगे तो पैसा ब्रुकबॉंड कमपनी के हाथ जाएगा लिप्टन के हाथ जाएगा टी सिटी के हाज जाएगा गॉट्फरे फिलिप्स के ये सब विदेशी कमपनिया है लूट के पैसा अपने देश में ले जाएंगे हम वही ठंठन गोपाल पहले इस्ट इंडिया कमपनी लूटती थी अब ये लूटेंगे तो बंद कर दो आप इसे तो तुरंत बंद कर दो फिर पीना क्या है दूद पीलो जिनको दूद अच्छा नहीं लगता वो नीबू की शिकंजी पीले नारियल का पानी पीले संत्रे का रस पीले मुसंभी का रस पीले और कुछ नहीं अच्छा लगता तो पानी को खूब गरम करके चाही की तरह से पीले पानी ही पीलो चाही की तरह से तुलसी की पत्ती डालो अधरक डालो परम पुझनी स्वामी जी ने एक फॉर्मूले से एक दिव्य पे बनाया वो पीलो चाही से अच्छा है वो हिर्दै गात के लोगियों के लिए भी blood pressure के रोगियों के लिए भी diabetic लोगों सब के लिए अच्छा है और उसका एक फाइदा और है कि चाय पी के जो जहर इकठा हो गया वो जहर को flush out करके बाहर निकाल देता दिवे पे तो वो ही पी लो उसको पीोगे तो पैसा हमारे trust में आएगा हमारा trust यही काम करने वाला है कुछ और नहीं करने वाला है तो आप तो बंद कर दो कल से कोशिश करो आपका जीवन बदलना शुरू होगा देश के लिए हम बदल रहे हैं देश के लिए यहां से शुरू करो दूसरा एक बदलाव और हो जाए तो बहुत अच्छा है फाल्तू का एकदम खर्चा हम करते हैं बीडी, सिगरेट, गुठका, तंबाकू और दारू का फाल्तू खर्चा बीसियों हजार करोड रुपए हम बरबाद कर देते हैं एक गुठके का पाउच है चार-ऊच रुपए का, मुश्किल से उसमें दस ग्राम निकलता है अब तो पाउच ग्राम ही हो गया है दस ग्राम, आट-नो रुपए का माने हजार रुपए किलों का हम गुठका गटकते हैं दोसोर रुपए किलों का काजु खालो 300 रुपए किलो का बदाम खालो 1000 रुपए किलो का गुटका क्यों खा रहे हो गुटका खाके गाल गलेगा कैंसर होगा मरोगे आप सब 20 लाख लोग मरते हैं हर साल इस देश में कैंसर से गुटका खाके बीड़ी पीके सिगरेट पीके बंद करो ये भी फालतू खर्चा बीड़ी का, सिगरेट का, गुटका का दारू का, शराप का, बंद करो ये खर्चा बचाओ फिर आप बोलोगे जी छूटता नहीं है छोडने के तरीके में बता सकता हूँ गुटका जो किसी का छुडाना हो तो उसकी सबसे अच्छी दवा है अदरक अदरक है ना, उसके छोड़े छोड़े टुकड़े करो उसमें नीबू का रस मिलाओ थोड़ा नमक मिलाओ और धूप में सुखा लो, सुखा के जेब में भरके रखो जब भी गुटका खाने की तलब लगे अदरक का ये टुकड़ा मुह में रखे चूसो, चूसते रहो, चवाना नही गुटका खाने की यादी नहीं आई बहुत सरल है, बहुत आसा है ऐसे बिडी सिग्रेट छोड़ना है तो उसमें भी अदरक काम आता है शराब छोड़नी है तो भी काम आता है अदरक में है क्या? एक केमिकल है, उसका नाम है सल्फर ये वैसन करने वालों के शरीद में सल्फर बहुत कम हो जाता है तो इसकी तलब लगती है, बाहर से पूर्ती करने के लिए तो वो अदरक से पूर्ती कर लो एक टूथ पेस्ट 30 रुपई का 100 ग्राम आता है 300 रुपई किलो अब 300 रुपई किलो का पेस्ट रगडते हैं और थूकते हैं उसको 200 रुपई किलो का घी रोटी पे लगा के खाते हैं 300 रुपई किलो का पेस्ट वास्वेशन में थूक के चले आते हो तो कहते हैं हम बड़े smart मैं हुँँन से कहता हूँ और smart बनो तो कहते हैं क्या करें मैं कहता हूँ ये 300 रूपए के लोग का पेस्ट इतना महंगा इसको ठूकते क्यों हो रोटी पे लगा लगा के खा लो क्योंकि घी से तो महंगा है फाल तो खर्चा पेस्ट का हमारे देश में 20-25 साल पहले तक कोई नहीं करता था ये पेस्ट ये टीवी के विग्यापन में देख देख के हमारा दिमाग खराब हो गया ब्रश ले आते हैं पेस्ट ले आते हैं आपको मैं एक गहरी बात कहना चाहता हूँ अमेरिका और यूरोप के देशों में ये टूथपेस्ट जब दिखता है न तो उस पर चेतावनी लिखी रहते हैं अंग्रेजी भाशा में क्या लिखा रहता है सभी टूथपेस्ट कैंसर करते हैं क्यों टूथपेस्ट बनाने में क्यमिकल डाला जाता उसका नाम है सोडियम लॉरेल सल्फिट वो कैंसर करता है और ये क्यमिकल डाले बिना पेस्ट नहीं बन सकता टूथपेस्ट जब आप गिसते हो तो ज़ाग बनता है न वो ज़ाग बनाने वाला chemical यही है sodium laurel sulfate यही chemical होता है shaving cream में, यही chemical होता है washing powder में, यही chemical है detergent powder में, वो ही chemical है toothpaste में, वो ही chemical है shampoo में, सब में एक ही chemical है, सब की quality एक है अब हम पढ़े लिखे लोगों को क्या लगता है, जो paste में जाग जादा बने, वो उतना ही अच्छा, तो shampoo से दात साफ करो फिर तो बहुत जाग बनता है उसमें shaving cream लगाओ दातों में, खूब जाग देगी यह जाग बनाने वाला chemical बहुत खराब है, अमेरिका में तो दातों के doctor है न, वो patient को जब समझाते हैं, तो एक ही बात कहते हैं don't use toothpaste वो कहते हैं, use only tooth brush वो कहते हैं, खाली brush से दात साफ कर लो इस पर paste मत लगाओ क्योंकि cancerous है तो आप छोड़ो दो इसको कुछ अच्छा नहीं, और एक महत्तो की बात है, कि सब tooth paste, call gate close up, pepsodent, sivaka, foreign जितने भी हैं, ये मरे हुए जानवरों की हड्डियों से बनते हैं हमारे देश में हजारों कतल खाने चलते हैं, 36जार कतल खाने हैं इस देश में जो चलते हैं, उनमें साड़े चार करोड जानवर कटते हैं हर साल, उनका मास बजार में बिकता हैं, उनकी जो हड्डियां हैं वो पेस्ट बनने वाली कमपनियां खरीते हैं हड्डियों को सुखा कर पाउडर बनाते हैं फिर उससे पेस्ट बनता है और रोज सुबह हम दातों पे घिसते हैं धर्म का नाश करते हैं बंद कर दो आप अच्छा ने टेक्स फ्री, कॉस्ट फ्री साइड इफेक्ट नहीं है, एक्सपाइरी डेट कुछ भी नहीं हर गाउं में दातुन मिलती है, गली-गली मिलती है आसानी से उपलब दे तो वही आप करो आप बोलोगे जी दातुन करेंगे तो पेड़ खतम हो जाएंगे उसका भी हिसाब बताता हूँ एक दातुन को साथ दिन करना तो पेड़ कभी भी खतम नहीं होगे क्यों? दातुन के लिए जो डंडी तोड़ते हैं तो जितनी आप तोड़ते हैं साथ दिन में उतनी बड़ी फिर हो जाती है वो मैंटेन रहता है वो साइक्ल तो एक दातुन तोड़ो साथ दिन चलाओ कैसे? दातुन को चबा लिया आगे का हिस्सा चाकु से काट दिया रात को पानी में डाल के रखा दूसरे दिन फिर चबा लिया छे साथ दिन तक चल जाएगा अब कुछ लोग मुझे कहते हैं तो बड़ी गंदी बात है एक ही दातुन को साथ दिन कैसे करें तो आप ये बताओ एक टूथ ब्रश को कितने दिन कर लेते हो एक-एक साल ब्रश रगड लेते हैं तो दातुन साथ दिन करने में क्या बुराई और दातुन तो फ्रेश है ना एक दिन सोचा कि हम पेस्ट बंद ही कर दें और उतने ही पैसे में दातुन खरीदने लगें और एक दातुन पचास पैसे का ही बिके मान लो तो 35 से 40 लाख लोगों को तो रोजगार दातुन बेचने से ही मिल सकता है पूरे देश आप कभी बंबई जाओ तो बंबई के सभी र बढ़ा सकते हैं तो पेस्ट बंद करके ब्रश बंद करके दातुन करें दातुन कर भी नहीं मिले कोई मजबूरी हो जाए तो दंतबंजन कर लें बहुत सारे दंतबंजन भारत में बनते हैं और दंतबंजन घर में बना सकते हैं थोड़ा हल्दी लेलो थोड़ा नमक लेलो थोड़ा तेल लेलो, तीनों को मिलाओ, दाद पे गिसलो, बहुत अच्छा है खर्चे बचाने हैं, और खर्चा कहां बचा सकते हैं, शेविंग क्रीम मत लगाओ, खर्चा बचेगा बहुत पूरे देश का पचास करोड मर्द हैं, जो शेविंग क्रीम में हजारों करोड खर्च करते हैं, या तो स्वामी रामदेव जी की तरह से दाड़ी रख लो, तो खर्चा बचेगा, दाड़ी नहीं है, तो बिना शेविंग क्रीम के दाड़ी बनाओ, खर्चा बचेगा, आप बोलेंगे कैसे मैं आपको तरीका बताता हूँ, थोड़ा दूद ले लो, दूद, कच्छा दूद, उसको चहरे में लगाओ, चहरा एकदम सॉफ्ट हो जाता है, फिर रेजर चलाओ, बहुत चिकनी दाड़ी बनती है, मैं दस साल से बनाता हूँ, और चार फाइदे हैं इसके, पहला फाइद दूद लगाओ, तो गंदगी निकल जाती है चहरे की, दूद जो है ना, बेस्ट क्वालिटी क्लिंजिंग एजेंट है, जितने बड़े-बड़े ब्यूटी पॉरलर्स है न, वहाँ सब मिल्क क्लिंजिंग ही होता है, दूद से ही चहरा साफ करते हैं, तो रोज दूद ठोड़ा दही लगा लिया रेजर चला लिया नहीं तो गरम पानी लेलो गरम पानी से भी दाड़ी बनती है, नहीं तो नहाते समय दाड़ी बनालो नहीं तो सबसे आसान तरीका है कि एक बुूं टेल लेलो पानी में मिलाके चेहरे पे लगाके रेजर चलाओ एकदम डीप कट होता है क्लीन शेव होते है शेविंग क्रीम का फालतू खर्चा बंद कर दो फिर और एक फालतू खर्चा आप बंद कर सकते हो साबून का फालतू साबून जादा मत लगाओ तो कैसे नहाएं बेसन से नहाओ चने के आटे से मुल्तानी मिट्टी से नहाओ नहीं तो तौलिया भिगा लो पानी में गीले तौलिया से शरीर गड़ लो पानी से नहा लो नहीं तो दूट से नहा लो हमारे देश में महाशिवरात्री का त्योहार आता है शंकर वगवान को दूद से ही नह लाते है तो भक्त क्यों नहीं दूद से नहा सकते हैं जब भगवान नहा सकते हैं तो भक्त नहा सकते हैं हम जब बुजरुगों के पाउं छूते हैं तो वो आशीरवाद देते हैं दूदो नहाओ, पूतों फलो कभी किसी ने ऐसा आशिरवात दिया लक्स लगाओ पूतों फलो या लाइफ बॉय लगाओ पुत्रियां फलो हमेशा कहते हैं दूदों नहाओ पूतों फलो तो बुजरुगों की इतनी तो मानो कि दूद से नहाओ अब दूद से नहाने के फाइदे क्या है दूद से नाने का फाइदा एक तो दूद की बिक्री बढ़ेगी मुनाफ़ा किसानों को मिलेगा गाए पालनी पड़ेगी बहस पालनी पड़ेगी पशुधन बढ़ेगा पशुधन ही देश का धन है वो कहते दे ना गोधन गजदन बाजधन और रतन धन खान तो गाय, पशु, ये सब धन है देश का संपति है, बोज़ा नहीं है कोई दूद की डिवान बढ़े तो यही होने वाला है और दूद से ना old ऐ एक फाइदा है साब उनका खर्चा कम दूद से ना आएए तो और ऐक फाइदा गंदगी निकल जाती है आप थोड़ा दूद ले लो चेहरे पे लगाओ फिर रूई से चेहरा पूछो एकदम काले काला रूई हो जाता है कौई कि गंदगी सब निकल आती है दूद एक अकेली चीज है पूरी दुनिया में जो लगाने के दो मिनट बाद ही गंदगी को खीच लेता है इसलिए ब्यूटी पॉरलर में मिल्क क्लिंजिंग होता है सोप क्लिंजिंग कहीं नहीं होता तो आप सोचो नहाना दूद से शुरू करो एक दो चम्मच दूद लगता है एक दो चम्मच कच्चा दूद लेके तेल की तरह से रगड लो पानी से नहाल तो तवचा एकदम नरम रहती है तवचा नरम रहेगी तो कोल्ड क्रीम का खर्चा बचेगा पाम उलिव नहीं लगाना पड़ेगा ओल्ड स्पाइस नहीं लगाना पड़ेगा fair and lovely नहीं लगाना पड़ेगा वो हजारों करोड का खर्चा बचे लोग fair and lovely लगा लगा के परिशान है कहते हैं इससे गोरा पनाता है मैंने एक भैस को चार साल लगा के देख लिया वो अभी भी काली की काली है दुनिया में ऐसी कोई क्रीम नहीं है जो काले को गोरा बना दे जो काला है काला है जो गोरा है और जो काला गोरा हो जाता fair and lovely से तो अफरीका वाले तो सब गोरे होते कोई क्रीम काले को गोरा नहीं बना सकते यह तो मूर्ख बनाते हैं वो विग्या पन और हम कितना खर्चा करते हैं 25 ग्राम फेर नवली 40 रुपय की है, 50 ग्राम 80 की, 100 ग्राम 160 की, 1 किलो 1600 रुपय की, अब 1600 रुपय किलो की क्रीम लगाते हैं, 400 रुपय किलो बादाम नहीं खाते, क्या मुरखता हैं, बन करो ये क्रीम पाउडर लिपिस्टिक नेल पॉलिश सब बन कर दो फालतू का बहुत खर्चा बचेगा फिर आप कहेंगे जी सुनदरता नहीं आएगी सुनदरता गुण कर्म और सुभाव से आती है क्रीम पाउडर लिपिस्टिक से नहीं आती जिसके गुण अच्छे हैं, कर्म अच्छे हैं, सुभाव अच्छा है, वो सबसे ज़्यादा सुन्दर है ये हवेशा याद रखवा और हम किसी को भी याद करते हैं तो गुण कर्म सुभाव पर याद करते हैं उसने काम ऐसा किया देश के लिए, इसलिए याद करते हैं, कर्म किया, गुण उसमें ऐसे थे, तो गुण याद रखे जाते हैं, कर्म याद रखे, कभी कोई आदमी मरता है न, तो ऐसे कोई याद नहीं करता, ओ, मर गया, कितना गोरा था, विचारा मर गया, कोई याद नहीं करें हमेशा याद करते हैं कितना गुणी था देश भक्त था राश्ट्र भक्त था धर्म प्रेमी था मर गया ऐसे याद करते हैं गुण याद होते हैं कर्म याद होते हैं सुभाव याद होता है सुन्दरता याद नहीं रहती क्योंकि सुन्दरता च्छनिक है नश्वर है हमेशा नहीं रहती क्यों फस गए इसमें फिर क्रीम पाउडर लिपस्टिक हम तो इंदुस्तानी लोग कहते हैं आत्मा की सुंदरता की बात है शरीर में काम फसे है तो ये थोड़ा आप बदलने की कोशिश करो बहुत देश का धन बचेगा मैंने एक दिन छोटे छोटे ये हिसाब निकाले तो पता चला की दो लाख बत्ती सदार करोड रुपए हम बचा सकते हैं अगर जिन्दगी में एक सूत्र पालन करें सिंपल लिविंग हाई थिंकिग जीवन सरल हो विचार उच्छ से उच्छतम इतने से ही दो लाख बत्ती सदार करोड बचा सकते तो आप बचाने की कोशिश करो अगर आपकी जिन्दगी एक जोडे जूते में चलती है तो दूसरा मत खरीदो तब तक जब तक वो फटे नहीं एक जोडे चपल में जिन्दगी चलती है तब तक मत खरीदो जब तक वो फटे नहीं दो शर्ट दो पैंट जब तक चल रहे हैं तब तक दूसरा मत बनवाओ जब तक पहला फटे नहीं इस तरह का सोचना अगर हम शुरू कर दें भगवान ने हमें गरीब नहीं बनाया लेकिन हम गरीबी को समझ कर सोच कर अपने जीवन में धारण करें ताकि 84 करोड हमारे गरीब अमीर हो जाएं समर्द शाली हो जाएं हमें उनके लिए ये सोचना है आप बस अपने जीवन में करो और भारत का हर महान व्यक्ति ये ही किया गांदी जी को देखो बैरिस्टर पास, LLB, LLM सब किया टाई लगाने वाले, सूट पहनने वाले, कोट पहनने वाले सब छोड़ दिया, लंगोटी धारण कर लिया उसी दिन से देश ने उनको महात्मा कहना शुरू कर दिया श्री राम ने घर छोड़ दिया महल छोड़ दिया, सुख छोड़ दिया, सुविदाएं छोड़ दी वन में चले गए, कश्ट जेलना शुरू किया तभी उनको मर्यादा पुरशोत्तम कहना हमने शुरू किया महावीर ने जब अपना घर छोड़ा, परिवार छोड़ा, बैवव छोड़ा, संसार छोड़ा तो हमने उसको तीर ठांकर कहना शुरू कर दिया, भगवान माने गौतम बुद्ध ने जब सब कुछ छोड़ा, महल, सुख, सुविदाएं तब उनको महात्मा कहा गया, इस देश में जिसने जितना ज़्यादा त्याक किया वो उतने ही उचे सिंगासन पर बैठा, यही हमारी परंपरा है भोग करना हमारी परंपरा नहीं है, त्याक करना और त्याक करना तो देश के लिए, समाज के लिए, अपने भाई बांदवों के लिए ये सोचकर अगर हम अपने जीवन को फिर से रीडिजाइन करें तो बहुत लाव इस देश को होता है और एक छोटी सी बात और कि आप कुछ अपने जीवन में ऐसा करो, खर्चा और कम हो सकता बीमार पढ़ना बंद कर दो बहुत खर्चा बचे हर साल हम साड़े छे लाख करोड रुपए खर्च करते हैं बीमारीयों के इलाज पर और इलाज नहीं हो पाता कोई बीमारी ठीक नहीं हो रही बंद करो तभी बीमारी ठीक होगी बीमार पढ़कर इलाज करें और पैसा खर्च करें ये तो मूर्खता है बीमारी ना पढ़े तो क्या करें थोड़ा योग कर लो थोड़ा प्राणायाम कर लो स्वामी रामदेव जी रोज सबेरे फोकट में सिखाते हैं पांच से साड़े साथ आस्ता चैनल पे कोई पैसा नहीं लगता कोई फीस नहीं लगता शुरू करो चालो हो जाओ थोड़ा बस्रिका कर लिया थोड़ा कपाल भाती कर लिया थोड़ा अनलोम विलोम कर लिया थोड़ा उदगीत कर लिया, थोड़ा प्रनव कर लिया छे साथ प्रनायाम वो बताते हैं, वो आप ध्यान से कर लो आदा पौना घंटे ही रोज कर लो तो आपका ब्लेट प्रेशर, आपका डाइबिटीज, आपका अर्थराइटिस ऐसी बीसी ओ नहीं, पचासी ओ नहीं, सेकड़ों बीमारियों से आप बचे लिए और दूसरों को करवा दो इसके लिए क्लास चलती है, योग कक्षाएं चलती हैं, यहां होशंगबाद में भी होती होंगी, यहां भी योग सिक्षक हैं उनके शरण में चले जाओ, उनको बुलाओ, वो सिखाएंगे, आप सीखलो उनके पास जाके यह सब निशुलक है, इसमें कोई फीस नहीं लगती यह सारे हमारे पदादिकारी पहले योग सिक्षक हैं, बाद में पदादिकारी हैं, यह सब कक्षाएं लेते हैं, सब सिखाते हैं, प्रणाया, हमारे यहां नियम ही है, कि पदादिकारी वही हो सकता है, जो खुद सीखा हुआ हो, और दूसरों को सिखाता हो, तो आप इनसे कभी भी सीख सकते हैं और खुद कर सकते हैं महिने में कुछ special class भी ये लोग आपकी करा सकते हैं चार दिन, पांच दिन महिने में और सामन्य कक्षाएं तो रोज चल सकती हैं तो योग प्रणयम से आप स्वस्त रहना सीख लो और थोड़ा आयुरुवेद के उन्होंने कुछ नियम बनाए और उनका ये कहना है कि जो व्यक्ति इन नियमों का पालन करें बीमारी नहीं पड़ सकता आप उन नियमों का पालन कर लो बहुत आसान नियम है महरशी बागवट कहते हैं वात पित कफ तीनों को संतुलित रखो तो बीमारी आएगी नहीं बस इतनी सी बात है अब बात पित कफ को संतुलित रखने के लिए क्या क्या करें तीन चार उनके छोट छोटे नियम आप अगर कर लो तो बहुत अच्छा है उनका पहला नियम है कि खाना खाने के तुरंद बाद पानी मत पियो अगनी शान्त हो जाती है फिर खाने के पचने का काम बंद हो जाता है फिर खाना सड़ता है और सड़ा हुआ खाना सौ से ज़्यादा रोग पैदा करता है इसलिए कहा गया भोजनांते विशमवारी भोजन के अंत में पानी जहर के जैसा है मत पियो एक डिड़ घंटे बाद पियो दूसरा उनका नियम है पानी घूट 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 भर के पियो एक एक सिप क्यों मुँकी ला रहे ना वो पूरी पानी में मिलके अंदर जानी चाहिए क्योंकि ये मुँकी ला रहे ना चारी है और पेट में अमल बनता है चार और अमल अगर मिलता रहे तो न्यूटरल कर देता है एक दूसरे को तो पेट न्यूटरल रहे तो जिंदगी में बीमारी नहीं आती इसलिए पानी घूट घूट पीओ एक एक सिप करके आप पशूओं को देखो पक्षियों को देखो एक एक घूट पानी पीते है चुडिया को देखो पानी पीते हूँ एक एक ड्रॉप पानी का उठाती है एक बून फिर ऐसे ऐसे मूँ चलाती है फिर पीती है सभी जानवरों को देखो कुत्ता पानी चाट चाट के पीता है शेर, चीता, लकड़ भगगा ये सब पानी को सिप करके पीते और किसी चड़िया को आपने ओवरवेट नहीं देखा होगा किसी जानवर को डाइबिटीस नहीं है, कोई ओवरवेट नहीं है, क्यों? सब सिप करके पानी पीते मनुष्य है जो गटागट, गटागट, गटागट पीता है, और वजन के लिए प्राइबिटीस के लिए परेशान है, अर्थराइटिस से परेशान है, आप पानी सिप सिप पीने लगो, बहुत फाइदा है इतना फाइदा है कि आप सोच नहीं सकते तो पहला आप नियम है, खाने के एक डड़ घंटे बाद पानी पीओ, दूसरा नियम पानी गूट गूट पीओ, तीसरा नियम है बागबट जी का सबेरे सो कर उठो तो सबसे पहले पानी पीओ दिन की शुरुआत पानी से करो बिना मूधोघे, पानी पीओ, बिना कुला कि पानी पीओ, रात की मूखी लार जो जमा हो गई न, वो सब पैट में लेके जाओ, थूको मत क्योंकि वो बहुत कीमती है सुबह सुबह क्या होता, पेट खाली होता है तो समय ऐसिड सबसे जाद़ पैट में बनता है तो मूँ की लार पेट में जाये तो उसको शान्त करते हैं इसलिए उठते ही पानी प्यों कम से कम दो तीन गिलास फिर उसके बाद टॉइलेट में जाओ चोथा नीयम है थंडा पानी कभी मत पीयो गलती से भी मत पीना कितनी भी प्यास लगेए तेज गला सूखता हो थंडा ने पीना साधा पानी पीना या गुन गुना पीना क्यों ठंडा पानी पीते ही सारी गड़गड होती है पेट तो गरम है पानी तो ठंडा है गरम पेट में ठंडा पानी डालेंगे तो पेट पानी को गरम करेगा नहीं तो आप मर जाएंगे पानी अगर पेट में ठंडा बना रहे तीन मिनट तक तो liver, kidney सारे function बंद कर देते हैं क्योंकि liver और kidney को function करने के लिए गर्मी चाहिए, ठंडापन नहीं चाहिए hurt function बंद कर देता है तो 3 मिनट में वो पानी को गरम करना पड़ता है पेट को और पानी गरम करने के लिए उर्जा चाहिए, गर्मी चाहिए गर्मी कहां से आएगी, खून में से तो सारे शरीर का खून पानी को गरम करने में लग जाता है तो 3 मिनट तक शरीर के सभी अंगों में खून की कमी आ जाती है और एक दिन में 10 गलास आपने ठंडा पानी पिया तो 3 मिनट के हिसाब से सोचो 30 मिनट और एक साल में हजारों गिलास पानी पीज़ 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 तो सोचो कोई अंग हमेशा के लिए आपका खतम हो जाएगा अगर बलड की कमी जादा हो गई तो फिर बदल नहीं पाएंगे उसको आप लीवर खराब हो गया तो ट्रांश्प्लांट करने में 15 लाग का खरचा है किड्नी खराब हो जाए तो धाई 3 लाग का खरचा है हर्ड कराब हो जाए तो 7-8 लाग का खरचा है क्यूं आप रिस्क ले रहें? मत पिऊ ठंडा पानी फ्रिज में पानी रखना बंद कर दो फ्रिज पानी रखने के लिए नहीं है दवा रखने के लिए तो आप मत पियो दूसरे को मत पिलाओ हमेशा सादा पानी पियो गुन-गुना पानी पियो सरदियों में तो बहुत अच्छा है गर्मियों में मिट्टी के घड़े का पी सकते हैं बारिश में तो पानी को उबाल कर ही पीना सबसे अच्छा जॉन्डिस से भी बचे ने तो ये छोट छोट नियम है खाने के एक गंटे बाद पानी पीना पानी गूट गूट पीना सबेरे उठते ही पहले पानी पीना ठंडा पानी कभी नहीं पीना पानी को हमेशा बैठ के पीना खड़े खड़े नहीं खड़े खड़े पीया हुआ पानी सब अर्थराइटिस का तकलीफ पढ़ाता है गुटने का दर्द कमर का दर्द हमेशा बैठ के पीना ऐसे ही खाना खाओ तो खाने को इतना चबाओ जितने आपके दांत 32 दांत हैं तो 32 बार चबाओ रोटी का टुकड़ा मुँ में रखके 32 बार चबाओ लार के साथ गुल के पानी जैसा ओके अंदर जाएगा बहुत अच्छी जिंदगी में सेहत रहेगी खूप चबा के खाना खाओ और एक दो छोड़ी छोड़ी बाते हैं कि खाना खाते समय दो चीज़े ऐसी साथ में ना हो जो एक दूसरे की विरोधी हैं जैसे दूद और दही साथ में नहीं हो प्याज खाना है तो दूद मत खाओ दही खाना है तो प्याज नहीं होना चाहिए दही में नमक डालके मत खाओ मीठी चीज डालके खाओ नहीं तो सादा दही खाओ दही में नमक डालना माने दही का सत्या नाश करना दही जो है न छोटे छोटे जीवाणों का घर है लेक्टो बैक्टिरिया सबसे ज़्यादा दही में है वो जीवित चाहिए शरीर को जैसे ही एक चुटकी नमक डालते हैं सम्मर जाते है फिर दही खा रहे हैं तो जीवाणों की लाश खा रहे हैं इसलिए आयरुवेत कहता दही में कभी भी नमक नहीं डाल के खाना बूरा डाल के खा सकते हैं, मिठाई डाल के खा सकते हैं, नमक नहीं और नमक डालने की कोई मजबूरी हो तो सेदा नमक डालें, काला नमक, सादा नमक नहीं तो ऐसी छुट छुटी बाते अगर हम हमारे जीवन में पालन करते हैं तो बीमारी आती नहीं, तो खर्चा बचता है, तो देश की आमंदनी बढ़ती है तो ये एक रास्ता है देश को बहतर बनाने का, अपने जीवन को सुखी बनाए हमारे देश में ही ये कहा जाता है, सर्वे भवन्तु सुखिने, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भद्रान पश्यन्तु मा कश्चित दुख भागव सब सुखी हों, सब निरोगी हों, ये भारत में ही हैं प्रार्थना और कहीं नहीं तो इस प्रार्थना को हम हमारे जीवन में उतारें हम सुखी बनें दूसरों को सुखी बनाएं ये छोड़ छोड़ी ग्यान की बाते हैं आपने सीखी दूसरों को सिखाएं सारे देश में घर घर में गली गली गाओं गाओं ये जानकारी लोगों तक पहुँचाएं ये एक बड़ा काम और आप कर सकते हैं व्यक्तिकत रूप से तो ये मेरी आप से व्यक्तिकत अपील है कि थोड़ा जीवन बदलिए सिंपल लिविंग एंड हाई थिंकिंग में जाइए फाल्तू खर्चे मत करिये और जो काम करने से देश का पैसा बेकार होता हो विदेश में जात तो देश का पैसा गया और वो पैसा फिर आएगा नहीं वापस देश में उस्तने पैसे की कमी जिंदगी भर रहेगी इसलिए आप अपने जीवन में एक स्वदेशी वस्तों के अपनाने का सिध्धान्त अब आप ये पूछोगे पता कैसे चलेगा कौन सी वस्तु विदेशी कौन सी स्वदेशी उसके लिए एक पत्रक बनाया है जीवन दर्शन एक पुस्तक है उसमें पीछे चपा हुआ है आप ले सकते हैं योग समीती वाले आपको दे सकते हैं चाप के अलग से भी दे सकते हैं वो जानकरी आपको हो जाएगी बस मन में संकल्प आप करें तो ये छोटे छोटे कुछ संकल्प आप करें देश के लिए समाज के लिए ये निवेदन करने आया इतनी देर मैंने आप से ये सब बाते की आपने बड़े ध्यान से सुनी मैं आपका आभारी हूँ आप इन बातों को दूसरों को सुनाइंगे और भी आभारी रहूँगा अब मे परशन पूछें एक एक उठके जाने लगें तो फिर प्रशन करना ठीक नहीं होगा तो आप सब बैठेंगे मैं भी बैठूँगा प्रशन करना है तो साथ में सुने हो सकता है वो प्रशन आपके भी काम आजाया आपके जीवें पीछे से प्रशना आया है वो ये है कि अपने देश में जो गाले धन है जिसकी मात्रा मैंने बता हीन, चछतीस लाक करोड का इसके लिए कोई योजना है, हाँ इसके लिए योजना यह है कि इस काले धन को सफेद बनाना है और इसको सफेद बनाने का एक ही मिनिट का काम है कि आप income tax कानून को जिस दिन रद्द कर देंगे ये सारा कालाधन अपने आप सफेद हो जाएगा और ये 36 लाग करोड कहीं छुपा हुआ रखा है लोगों के घरों में ये अपने आप बाहर आ जाएगा या तो लोग इसे बैंक में जमा कर देंगे या तो उसको कार खाने लगाने में, उद्योग लगाने में इस्तेमाल करेंगे या उस पैसे का खर्चा करेंगे तीनों ही इस्थति में ये पैसा economy में घूमेगा अर्थ वियवस्था में आ जाएगा अब 36 लाग करोड रुपए अगर अर्थवेवस्था में आता है तो इससे तो कितनी productivity हम बढ़ा सकते हैं पूरे देश की तो कालाधन जो पहले से तयार है, जमा पड़ा है, इसको भी बाहर निकालना है इसी के लिए Income Tax Act में बड़ा संशोधन और फेर बदल करवाना है वो एक बड़ी योजना है, उसकी भी कोशिश हमारी चल रहे है और कोई प्रश्श बारस वाइमान अभियान ये कर रहा है कि जो सिक्षा व्यवस्था हमारी इस समय है वो अंग्रेजों की है, मैकॉले नाम का एक अंग्रेज आया उसने सिक्षा का पाठिक्रम बनाया, उसके आधार पर स्कूल चलते हैं सारे के सारे हम उस पाठिक्रम को बदलना चाहते, नया पाठिक्रम लाना चाहते उसके लिए एक स्वदेशी सिक्षा का मॉडल हम बना रहे हैं और उसमें गुर्कुलों की व्यवस्था शुरू करने फिर से जा रहे हैं पहले जो गुर्कुल हमारे यहां होते थे उनकी विशेष्टा सबसे बड़ी यह थी कि वो निशुल्ख होते थे मने सिक्षा सभी के लिए उपलब्द होती थी वो गरीब हो या अमीर हो आपको मालू है श्री करश्ण और सुधामा एक ही जगे पढ़ते थे सुधामा के पास तो पैसे ही नहीं थे करश्ण तो करोडपती थे करोडपती का बेटा या रोडपती का सब एक साथ पढ़ते थे क्योंकि फीस नहीं लगती थी तो सिक्षा तो निशुल्ख होनी चाहिए दूसरा उस सिक्षा में जो ग्यान होता था वो ऐसा होता था तो जीवन के काम का अभी जो सिक्षा है इसमें ग्यान ऐसा है जो जिन्दगी में कभी काम नहीं आता जैसे मैं खुद मेरे से प्रश्न करता हूँ मैंने गणित पढ़ा, modern algebra पढ़ा उसमें x plus y whole square पढ़ा, x minus y whole square पढ़ा x plus y whole cube पढ़ा, x minus y whole cube पढ़ा खूब पढ़ा, खूब रटा, इमतहानों में लिखा, नमबर भी लाया लेकिन वो आज तक मेरी जिन्दगी में काम नहीं आया एक भी दिन काम नहीं आया, x plus y whole square जब काम नहीं आया तो क्यों पढ़ा मैंने मेरे teacher कहते हैं काम उनको भी नहीं आया लेकिन उन्होंने मुझे पढ़ाया, क्योंकि उनको किसी ने पढ़ाया तो ये भीडिया दसान क्यों चलाना तो जो ग्यान काम नहीं आता उसको पूरा हटा देना ही अच्छा है वो बोज़ा है, और जो हमें याद नहीं रहता वो भी हटा देना अच्छा है हमें बहुत सारी चीज़ें याद नहीं है हमारी पढ़ाय की क्योंकि वो काम की नहीं है, इसलिए याद नहीं है जो चीज़ें रोज काम आती है, वो याद रहती है जो रोज काम नहीं आती हो बेकार है तो यो याद नहीं रहने वाला वो हटा दे जो काम का नहीं है वो हटा दे परिणाम जानते हैं क्या होगा बारवी तक की सिक्षा किसी भी विद्यार्थी को दो-तीन साल में ही मिल जाएगी उसका समय बच जाएगा उसका नॉलेज बढ़ जाएगा और फिर प्रोफेशनल एजुकेशन में भी हम यही कर सकते हैं इंजिनरिंग और मेडिकल साइन्स में तो यह हम करना चाते हैं और हम क्या करना चाते हैं सारी सिक्षा मात्र भाषा में या इस्थानिय भाषा में मराठी, तमिल, तेलगू, मल्यालम कंणर, उजगुजराती, उडिया आसामी या हिंदी इन में पूरी पढ़ाई हो अंग्रेजी बिलकुल खतम हो अंग्रेजी किसी को सीखनी है भाशा के रूप में तो सीखे जिनको विदेश जाना है विदेश व्यापार करना है वो अंग्रेजी सीखे सब को मार मार के अंग्रेजी क्यों सिखाना उससे उसका दिमाग कुंठित होता है हमारे देश में पता है बहुत प्रतिवाशाली बच्चे हैं लेकिन अंग्रेजी में हमेशा फेल होते हैं इसलिए आगे नहीं बढ़ पाते उनका गणित अच्छा है उनका फिजिक्स अच्छा है उनका केमिस्ट्री अच्छा अंग्रेजी खराब है और अंग्रेजी खराब होने में हैरानी क्या है क्योंकि अंग्रेजी हमारी भाषा नहीं है खराब तो होनी चाहिए हमें अंग्रेजी क्यों आनी चाहिए इंग्लेंड में किसको हिंदी आती है जो हमें अंग्रेजी आनी चाहिए जब वो हिंदी सीखने के लिए परेशान नहीं है तो हम अंग्रेजी सीखने के लिए क्यों मार हमारी कर रहे हैं और हम ऐसे मूर्ख लोग हैं जो अंग्रेजी का बाजा बजाते रहते हैं अंग्रेजी राष्ट भाषा अंग्रेजी अंतर राष्ट भाषा दुनिया में 200 देश हैं सबका मैंने पता कर लिया सिर्फ 14 देशों में अंग्रेजी चलती है बाकी कहीं नहीं चलती है फ्रांस में फ्रेंग चलती है, जर्मनी में जर्मन चलती है, स्वीडन में स्वीडिश चलती है, डेन्मार्क में डैनिश चलती है, रूस में रशियन चलती है, जपान में जपेनीश चलती है, चीन में चाइनीश चलती है, सब देशों की अपनी भाशाओं में सिक्षा होती है भारत में ये अंग्रेजी चलती है और ऐसी मुर्खता पुरु भाषा जिसका कोई ओर छोर नहीं है प्यूटी पुट तो ब्यूटी बुट और ब्यूटी बट तो प्यूटी पट सीउटी कट ब्यूटी बट तो प्यूटी पट होना चाहिए कि नहीं और अगर P.U.T. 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 होना चाहिए क्या मुर्खता पूरु भाशा है अंग्रेजी में लिखते हैं चोपडा C.H.O. P.A.R.A चोपडा लिखते हैं न अच्छा कहीं पे C.H. चोपडा कर देते हैं कहीं C.H. कोपडा कर देते हैं अब कहां कर देते हैं केमिस्ट्री लिखते हैं तो C.H.E. M.I.S.T.R.Y. वहाँ C.H. है यहाँ C.H. है यहाँ चोपडा हो गया वहाँ चेमिस्ट्री क्यों नहीं है और अगर वहाँ केमिस्ट्री है तो यहाँ कोपडा क्यों नहीं है कोई जवाब है जिसका कोई grammar नहीं है उधार लिया हुआ सारी दुनिया से शब्द नहीं है उनके पास सब उधार लिया हुआ है शब्दों की इतनी कमी है अंग्रेजी में एक शब्द है अंकल ले देखे चाचा हो, मामा हो, मौसा हो, फूपा हो, ताउ हो सब अंकल हमारे यहां हो सकते हैं चाची हो, ताई हो, मामी हो, मौसी हो, सब आंटी क्योंकि शब्दी नहीं है जिस भाषा में शब्दों का इतना अकाल हो उसको हम कहें कि बड़ी अच्छी भाषा है हमारे पास हर बात के लिए एक खास शब्द है उनके पास है ही नहीं और अंग्रे जी के मूल शब्द तो बहुत कम है लेटिन से उधार ले लिए, फ्रेंच से उधार ले लिए, जर्मन से ले लिए, फिर रशियन से ले लिए, फिर इन से ले लिए, खिचड़ी बना लिया उन्होंने अपना हम उसको बावा करते रहते इसमें मत फसे और अंग्रे जी के कुछ शब्द तो इतने खराब हैं जिनको हम जानते नहीं बोलते रहते हैं फाल्तू में हमारे देश में अधकचरे लोग बहुत है अधकचरे लोग पता है कैसे पिता जी है राम दयाल माता जी है गाहित्री देवी बेटा है टिंकू अब राम दयाल और गाहित्री देवी का टिंकू कहां से आया अब उनसे मैं पूछता हूँ भाई आपने इसका नाम टिंकू क्यों रखा कुछ मालूम नहीं फिर उनको दिखाता हूँ को टिंकु का अर्थ होता है आवारा लड़का अंग्रेजी में टिंकु उसको कहते हैं जो आवारा हो बाप की ना सुने मा की ना सुने आप अपने अच्छे खासे बच्चे को टिंकु टिंकु बोल बोल के आवारा करना चाहते नाम रखे हों बबली डबली डिंकल ट्विंप पंपल पंपल पता नहीं क्या क्या ना कुछ मतलब नहीं जिन नामों का उनको रख के क्यों अपना दिमाग खराब बच्चों का करते खराब और कुछ-कुछ लोग तो ऐसे विचित रहें कभी मैं उनसे मिलता हूँ अधकचरे लोग कैसे ना तो अंग्रेज हुए ना हिंदुस्तानी रह गए बीच के रह गए तृशं को हाँ वो कभी मिलेंगे कैंगे राजीव दिख्षित she is my missis मैं कहते हूँ oh really she is your missis क्योंकि उनको missis का मतलब जानते हैं missis का मतलब होता है धरम पत्नी को छोड़कर कोई भी इस्त्री वो missis होती है और यहाँ धरम पत्नी को missis बनाने में सब लगे रहते हैं ऐसे बोलते है oh he is my mister पती को छोड़कर कोई भी पुरुष mister होता है और सबसे खराब अंग्रेजी का शब्द है madam यह अंग्रेजी का तो है नहीं यह फ्रेंच का शब्द है फ्रेंच में शब्द है मादाम ma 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 क्या मूर्ख था आप सब करते हैं ये सब बन करोआ ये मैडम कहना मिस्टर कहना मिस्स कहना मालूम ही नहीं है आपको आप बखते जाते हैं मुझे तो इतनी खुंदक होती है कि कोई महला अपने को मैडम कहलवाती कैसे है क्योंकि पता ही नहीं है उनको मैडम का अर्थ क्या है और ये तो बहुत ही खराब शब्द है जैसे अंग्रेजी में हेड मास्टर, हेड मिस्ट्रेस आप तो सुन नहीं पाएंगे उनकी डेफिनेशन जो है मैं थोड़ी अंग्रेजी और अमरीकी सब्विता पर बहुत काम कर रहा हूँ, रिसर्च बहुत किया है हर शब्द का एक इतिहास है अंग्रेजी में मिस्टर शब्द कहां से आया मिस्स कहां से आया मैडम कहां से आया इसका अपना पूरा हिस्ट्री है अगर वो जान लें, तब इस्तेमाल करें बन करिए ये सब इसमें कोई शान की बात नहीं है श्रीमान कहिए श्रीमती कहिए श्रीमती कितना सुन्दर शब्द है श्री माने लक्षमी मती माने बुद्धी लक्षमी और श्रस्वती माने बुद्धी और लक्षमी जहां एक साथ हो वो मिसिस नहीं है दोनों अलग अलग चीज है तो गर्व करिए अपनी भाशा पर भाव रखिए अपनी भाशा जो व्यक्ति अपनी भाशा पर गर्व नहीं कर सकता वो किस पर करेगा भाशा, भूशा, भोजन, भजन, भेशज ये सब गर्व करने की चीज़ है अंग्रेजी में ये नहीं मिलेगा आपको अंग्रेजी सीखिये भाशा के रूप में उसमें बुराई नहीं है लेकिन उसको जीवन में ओड़िये और बिचाईये मत कभी दूर रखिये थोड़ा जबरजस्ती किसी पर रॉप ज़ाडने के लिए अंग्रेजी बोलने लगे वो बहुत खराब है आप उसका अपमान कर रहे हैं तो ये कुछ बातें ध्यान रखे हम चाहते हैं भारत स्वाईमान की सिक्षा व्यवस्था ऐसी जिसमें अंग्रेजी की जरूरत ना पड़े मात्र भाषा में सारी पढ़ाई हो पाठिक्रम हमारा अपना हो मैकॉले वाला पाठिक्रम हम अटा दें गुर्कुल पद्धिती फिर से आए जहां सिक्षा निशुल्क मिले क्या करोडपती क्या रोडपती और विद्धियार्थियों को जो पढ़ाया जाए वो ऐसा हो जो उनके जीवन में काम आए जो जीवन में काम नहीं आता वो पढ़ाने का कोई फाइबाई है उसके लिए हम एक अभ्यास करम बना रहे हैं बहुत जल्दी तयार हो जाएगा आपको मैं दे दूँगा आपकी इक्षा हो तो उस अभ्यास करम को आधार बना के यहां होशंगाबाद में भी गुरुकुल शुरू कर सकते एक नहीं दस कर सकते उसके लिए पहले सिक्षकों को तयार करेंगे जैसे अभी हम योग सिक्षक तयार करा रहे हैं वैसे ही इन गुरुकुलों के लिए सिक्षक तयार करेंगे उनके भी प्रसिक्षण शिविर होंगे आप चाहें तो अपना गुरुकुल चला सकते हैं समू में चला सकते हैं पूरी सिक्षा व्यवस्था को हम बदलना चाहते और इस सिक्षा व्यवस्था में इम्तहान नहीं होगा, परीक्षा नहीं होगी, क्योंकि ग्यान की परीक्षा नहीं ली जा सकती, ग्यान असीमित है, कोई परीक्षा नहीं ले सकता उसकी, ग्यान तो सीखना और सिखानी का का होता है हमारे गुर्खुल चला करते थे कोई परिक्षा नहीं होती थी और सर्टिफिकेट के लिए कोई कुछ नहीं करता था ज्यान के लिए सारा होता तो हम चाहते हैं कि वह सिक्षा-पद्दति आये उसके लिए हमारी कोशिश है कि अलग से बोर्ड बने इस देश में जैसे एक CBSE बोर्ड है ICSE बोर्ड है ऐसे हम अपना अलग बोर्ड बनाएंगे उसके नीचे सब गुर्खुल चलाएंगे और उनकी मानिता वहीं से होगी तो अभी एक पतंजली विश्व विद्याले तो बनी रहा है थोड़े दिन में तयार हो ज भ्यान लगबक दो साल में शुरू होगा बहुत बड़ा भ्यान होने जारे क्योंकि सिक्षा अगर नहीं बदलेगी तो नया भारत नहीं बनेगा मूल से जड़ से तो हमें करना ही पड़ेगा तो वो भी कोशिश है अब इस विशे पर अगर मैं व्याख्यान दूता हूं त तो क्या अपने वोट का अजिकार का इस्तेमाल अगर नहीं करें नहीं जरूर करें बस ये चेतना के साथ करें कि हमारा वोट कितना कीमती है आपका एक वोट किसी को छे लाख-चौदे हजार करोन रूपए लूटने का लाईसेंस दे देता है इसको ध्यान रखें हम हमारे बोट का इस्तेमाल करते हुए यह ध्यान नहीं रखते हैं हम चुप चाप जाते हैं और बिना किसी कदर के देके चले आते हैं सोचते नहीं विचारते नहीं कि जिस व्यक्ति को हमने दिया है वो इस लायक है भी या नहीं भी चूंकि हम यह विचार नहीं करते हैं इसलिए पार्लिमेंट में पहुंचे हो, ये हमारी बेकदरी का नतीजा है, तो हम ध्यान रखें वोट देते समय कि ये कितना कीमती है, मेरा ये कहने का मतलब है, आप वोट जरूर करें, बिना वोट करें नहीं रहें, लेकिन जिसको वोट दे रहें हैं, वो आपके वोट का पात्र है नहीं इसको जरूर दियान में रखे उसका चरित्र कैसा है चाल चलन कैसा है देश भकती कितनी है राश्र हभकती कितनी है किसलिए वो जा रहा है संसद और विधान सभा में ये सब चीज़ें आपकी ध्यान में होनी चाहिए उनको देखकर वोट करें और मैं आपसे इसपष्ट कहना चाहता हूँ खुल के पारटी को कभी भी वोट ना करें प्रत्याशी को वोट करें हमारे यहां क्या होता ना पारटी एक साथ टिकेट बांट देती है चोर उचके लुचे लफंगे गुंडों को और एक पारटी ने गुंडों को दिया दूसरी उससे बड़े गुंडे को देती है क्योंकि गुंडा ही गुंडे को टकर दे सकता यह उनके तरक है को तरक हां व्यक्ति को वोट दे हां तो तीसरा अपना खड़ा करें अगर आपके यह ऐसी मजबूरी आ जाए कि दो गुंडे हैं बड़े बड़े तो तीसरा अपना प्रत्याशी खड़ा करें यह मेरा कहना जो चरित्रवान है जो आपके वोट की कदर कर सकता है जो देश और समाज के लिए काम कर सकता उसको आप खड़ा करें और जिता के विधान सवा या लोक सवा में पहुंचा है पार्टियों के खड़े कि यहों को हराएं, ध्वस्त करें, क्योंभी पार्टियां कई बार इतने घमंड और गुरूर में होती हैं, वो क्या सोचते हैं, हमने खड़ा कर दिया, जीत नहीं वाला है, अभी इनका ये घमंड तो तोड़ी ही देना है, कि तुमने खड़ा किया हुआ हमेशा जीत गारेंटी नहीं है, लोगों ने खड़ा किया हुआ भी जीत सकता है, और ऐसा मध्यप्रदेश में हुआ है, मुझे सुनाई दिया, रतलाम में हुआ है, बड़े-बड़े दिगजों को धराशाई कर दिया लोगों ने, तो अगर ये एक जगे हो सकता है, तो सब जगे होना चाहिए, ये चुनाओ में खड़े होने वाले प्रक्ताशियों को बड़ा घमंड है, बड़ा गुरूर है कि मैं तो जीत कही आने वाला हूँ, मुझे कौन हराने वाला है, मैंने यहां मैनेज किया है, मैंने बहां में, इनका घमंड और गुरूर तो तूटना बहुत जरू कि मेरी सत्ता को कौन चुनोती दे सकता, मैं तो सर्वे सर्वा इस देश की, और वो काले दिन उन्होंने दिखाए इस देश को जो भगवान न करी दुबारा देखने पड़े, इसी देश की जनता ने उनका घमंड तोड़ा था, गुरूर तोड़ा था, जो गांदी, शरीम पास हमेशा रहना चाहिए, कि कोई सिर चड़के ना बैठ जाए, वो आपका प्रतिनिदी है, मालिक नहीं है, वो आपका सेवक है, नौकर है, वो मास्टर नहीं है इस देश का, उसको उसकी जगे दिखा के रखो, हमने इनको बहुत जादा सिर चड़ा लिया है, अपने जन लोग सभा में, वो ही काम करने देना चाहिए, हरी जंडी हला रहे हैं, जैसे कोई गाड़ खड़ा हो गया, ट्रेन का उद्गाटन, इसका उद्गाटन, कहीं मृत्यू देने वाला जो समशान है, वहां भी उद्गाटन करने पहुँच जाते हैं, नल का उद्गाटन, मने म मज़ाग बना दिया, पूरी लोग सभा, पूरी विधान सभा को, हर छोटे बड़े काम में, होटल का उद्गाटन करने पहुच गए, किसी कहीं, ऐसी इस्ति हमने बना रखी है, क्यों दिमाग खराब किया, हमारे पास क्या विद्गाटन की कमी हो गई है, जो उद्गाटन करिए, विचार करिए, हमारा पूरा घर होता है न, उसमें एक टॉयलेट होता है, एक टॉयलेट के बरावर पूरी पॉलिटिक्स है, बस, वो पूरा घर नहीं है, टॉयलेट में जाते हैं, क्योंकि बिना जाए काम नहीं चलता, उतना ही है पॉलिटिक्स, इस से ज़्याद सब politics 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 कर दिया मने समाज के हर अंग में इसको फैला दिया ये गड़बड हो गई है इससे संतुलन तूट गया हमारा विचार करने का आचरन करने का इस संतुलन को वापस लाने की जरूरत है politics आपके जीवन का छोटा सा हिस्सा है शायद 5% 10% बहुत अधिक तो 15% उसको उतना ही रखे पूरा जीवन उसमें आपका डूब जाए ऐसा मत करिए समाज में उसके अलावा भी बहुत कुछ है करने के लिए और करवाने के लिए हम लोग भारस वाइबान की तरफ से यही करना चाहते पॉलिटिक्स को थोड़ा सा हिस्सा मान कर बाकी काम उससे ज़्यादा बड़े हैं इस देश में उनको करने की तैयारी इस भारस वाइबान की मदस्से हो रही क्योंकि कोई पारिटी ये काम नहीं करेगी हमें ही करना पड़ेगा इस में मानसिक्ता बनती है व्यवस्था से ये जो व्यवस्था है आप व्यवस्था को बदल दो और ऐसी कर दो कि गरीब से गरीब भी सम्मान के साथ जिंदा रह सके इस व्यवस्था में तो किसी की आकंशा नहीं ये लगपती होने की वो तो व्यवस्था की मजबूरी उसको तकलीफ देती है तो हम इस व्यवस्था को बदलना चाहते हैं जिसमें गरीब से गरीब भी सम्मान के साथ जी सके रह सके अमीर गरीब तो सभी समाज में रहेंगे क्योंकि हाथ की पांच उंगलियां है पांचों बराबर नहीं है थोड़ा बहुत अंतर तो रहेगा वो उतना ही रहना चाहिए जितना उंगलियों का है यह नहीं कि एक आदमी को रोज 20 रुपए भी नहीं है और एक को एक मिनट में 20,000 है तो व्यवस्था बदलके आदमी के वन में आश्वस्ती जादा हम पैदा कर सकते हैं तब वो लख़पती बनने का ख्वाप छोड़ देगा क्योंकि उसे मालूम है कि रोड़पती होके भी वो सम्मान के साथ रह सकता है तो सम्मान बढ़ाना है उसका ऐसी व्यवस्था बनाने जी दो तीन छोड़े काम है एक तो ये काला धन खतम कर दीजे ब्रष्टाचार खतम हो जाएगा इंकम टेक्स की मदद से दूसरा काम ये कर दीजे कि जो ब्रष्टाचार करने वाले हैं उनको फासी और मृत्तिव दंड की सजा कानून बना के जैसे आपने कानून बनाया ना बलातकारी आदमें उसको 14 साल की जेल या बलातकार करने एक बाद मरगे कर दिया तो फासी ऐसे ही आप बना दो कि आपने सरकारी पद पर रहते हुए ब्रष्टाचार किया जैसे चीन में हैं वहाँ फासी की सजा है एक ही मिनट लगता गोली मार देते हूँ चीन में सरकारी पद पर रहते हुए आपने रिश्वत खाई और आप पकड़े गए तो भगवान भी नहीं बचा सकता तीन दिन नहीं लगते उनको तीसरे दिन तो गोली मार देते हूँ चीन में तो बहुत ज़्यादा करप्शन है यहां यह भी सही है कि करप्शन है लेकिन उनका करप्शन और हमारे करप्शन में जमीन आसमान का अंतर है उनका करप्शन वैसा ही है जैसे अमेरिका में उपर के लेवल पर टॉप में हमारे यहां जैसे यह तैसिलदार के पास ज वहाँ आदमी बहुत आराम से जिन्दा रहता है चीन में क्या है उपर के लेवल पर करफशन है लेकिन पकड़ गए तो सजा इतनी कठोर है कि रूह काँप जाती है चीन में और इसी तरह का है मिलावट आपने की पकड़े गए तो कोई बचा नहीं सकता फांसी से अभी चीन में मिलावटी दूद पकड़ा गया केस आ गया तीन महिने में फैसला हो गया एक साथ पांचसो तेटालीस लोगों को फांसी पे चड़ा दिया चीन की सरकार ने मिलावटी दूद पकड़ा गया एक साथ बिना मुरब्बत के अब हमारे मिलावटी काम करने वाले सालों साल जिन्दा रहते हैं कोई उनको फरक ही नहीं पड़ता क्योंकि कानून ऐसे तो आप कानून कुछ जगे थोड़े कठोर बना दो ब्रश्टाचार के मिलावट खोरी के आप देखो इस पे बहुत कंट रोला जाएगा और समाज में गरीब से गरीब आदमी को सम्मान के साथ जिन्दा रहने का रास्ता खोल दो व्यक्तिगत ब्रश्टाचार उसी दिन खतम हो जाए हर आदमी पैसा कमा के जिन्दा रहना चाहता है क्योंकि उसे मालूम है इससे सम्मान बढ़ता है आप दूसरे की चीजों से मिलने लगे पैसे के अलावा तो उस रास्ते पर लोग चल पड़ें यह तो हम जैसी व्यवस्था बनाएं वैसे बनने की बार कि जी जी एक ही बात है हमारे देश की सरकार ने यह कहती है कि क्रशी अगर लाबकारी हो गई तो नेताओं की राजनी डूब जाएगे नेता यह कहते हैं कि राजनी चलाने के लिए गरीबी रहनी ही चाहिए बुखमरी होनी ही चाहिए बेरोजगारी होनी मैं आपको बिना किसी लाग लपेट के कहता हूँ एक बूतपूर प्रधान मंतरी थे जो अब जीवित नहीं है उनका नाम था चंद्रशेकर एक बार मैंने उनसे ये बात की जो आपने मुझे से की कि करशी को लापकारी क्यों नहीं बना सकते क्या मुश्किल है आसान काम है तुरन का आसान तो है बनाना भी है आसान है कोई मुश्किल नहीं है कुछ कानून में फेर बदल करने की जरूरत है एक अगरी कल्चरल प्रा ये गरीब नहीं रहेंगे तो हमको नहीं पूछेंगे हमारी राजनीत नहीं चलेगी हमको माला कौन डालेगा हमारी जैजेकार कौन करेगा हमारी जिंदाबाद कौन करेगा ये तो नहीं करेंगे क्योंगे ये तो हमारे जैसे हो जाएंगे इसलिए हम चाहते हैं कि ये गरीब के गरीब ही रहें इसलिए हम नहीं चाहते कि इनको लावकारी मूल ने मिले तो मैंने का ये आप कह रहे हैं उन्हें ने का ये मैं नहीं कह रहा हूं सभी प्रदान मंत्री ये ही कहते हैं बस अंतर इतना है कि मैं खुल के कह रहा हूं बाकी परदे के पीछे कहते हैं तो कोई सरकार नहीं चाहती कि गरीबी बुक्मरी बेकारी खतम हो क्योंकि उससे उनका आधार ही खतम होता है उनका तो emotional blackmailing है ना गरीबी बुक्मरी बेकारी वो खतम नहीं होने देना चाहती इसलिए वो इसी व्यवस्ता को चलाना चाहती अब आपके उवोपर है कि आप इसको ताकत लगा के खतम कर दें तो व्यवस्ता आपके हिसाब से चलेगी ये हमारे लिए है मुख्य बात समझने बहुत आसान है करशी लापकरी हो सकती है आप सिर्फ इतना कर दो कि जैसे उद्योग पती अपने कोई भी उत्पाद का भाव तै करता है वैसे किसान अपने हर उत्पाद का भाव खुद तै करेगा बस बात खतम हो गए उसको जो लगता गेहू बेचेगा उस भाव में उसको जो लगता चावल बेचेगा उस भाव में अगर जूता बनाने वाला मोची अपने जूते का भाव तै कर सकता है तो गेहू पैदा करने वाला किसान क्यों नहीं कर सकता अपने गेहू का भाव तै अपने हिसाब से तै कर लेगा जिसको खरीदना खरीदे नहीं खरीदना ना खरीदे जैसे जूता होता है चपल होता है टूथपेस होता है टूथब्रश होता है इनके भाव सरकार तै करती है क्या वो अपने भाव खुद तै करते हैं किसान को भी छोड़ दो, अपने भाव तै कर लेगा, तो उसमें सब चीज़ हैं जोड़ेगा वो, हैं जी, हाँ, तो आप ये जो क्रेता का किस्सा है, ये विक्रेता का कर दो, जैसे पूरी एकॉनोमी में विक्रेता भाव फिक्स करता है, ऐसे ही किसान की एकॉनोमी में विक् पीने का बहुत अच्छा सवाल है इस सवाल को मैं थोड़ा और अच्छे से कहता हूं इनोंने नहीं कह पाएं मैं कहता हूं इनका ये कहना है और इस देश में कुछ लोगों का ये कहना है विशेश रूप से मिनका गांदी जैसे लोगों का ये कहना है कि दूद तो जानवरों के बच्चों के लिए है जैसे मा का दूद अपने बच्चे के लिए है वैसे ही जानवरों का दूद अपने बच्चे के लिए है ये उनका कहना है मैंने इसमें थोड़ा काम किया थोड़ा जानने की कोशिश की कि हमारे देश में गाय बहल होती है भएस होती है तो हमारे देश में ऐसी भी गाये हैं जो 60,70,80 लीटर दूद देती है धर पारकर, साहिवाल, कांकरेज, अमरत महल, राठी कुछ ब्यादा दूद देने वाली गाये हैं अब बचले का दूद जो होता है जो वो रोज पी सकता है वो उसके वजन का एक दसवा हिस्सा होता है ये विज्ञान का नियम बता रहा हूँ आपको कोई भी बचला या बचली उसका जो कुल वजन है उसका एक बटे दस हिस्सा ही वो दूद पी सकता है मालो बच्छडे का बजन है 10 किलो कल पना करो जब वो पैदा होता है 15 किलो कल पना करो तो वो एक दिन में डेड़ लीटर ही दूद पी सकता है जादा पिलाओगे दस तो जाएंगे उसको तट्टियां हो जाएंगे अब सुनो अब वो डेड़ दो लीटर तो पी सकता है अब उसकी मा को दूद उतरता है 15 लीटर तो आप क्या करेंगे आप ये करेंगे या तो बच्छडे को जादा पिलाएंगे तो वो बीमार होके मर जाएगा या बच्छडे को दूद देड़ दो लीटर ही पिलाएंगे बाकी दूद मा को उसके थनों में ही छोड़ देंगे तो म मर जाएगी क्योंकि दूद जो है न वो प्रोटीन है और जब वो सूखेगा तो वही ट्यूमर में कनवर्ट होगा और कैंसर होगा और वो गाय मर जाएगी आपको मालूम है जिस गाय का दूद नहीं निकाल पाते उसको इतनी वेदना होती है इतनी पीड़ा होती है चिलाना शुरू कर देती है कई बार क्या होता है ना मा जैसे वैसे ही गाय कोई मा है ना जन्म देते ही उसका बच्चा मर गया तो अंदाजा लगा लो उस मा को कितनी तकलीफ होती है उसका दूद नहीं निकलता वैसी गाय का बच्चा मर गया अब दूद तो बच्चे के लिए है व वजन के अनुपात के हिसाब से दूद छोड़िये तो हमारे किसान अक्सर ये करते रहे कि एक थन का दूद बच्छडे और बच्छडी के लिए तीन थन का दूद अपने लिए तो ये बैलेंस की व्यवस्था है पूरा दूद निकलता भी रहे मां भी जिन्दा रहे बच्छडी भी जिन्दा रहे बच्छया भी जिन्दा रहे अब क्या हुआ इस देश में कुछ लोगों ने कहना शुरू किया दूद बच्चे का दिका रहे आप पी रहे तो आप अनेतिकता कर रहे तो अब फैल गया दूद पीना बंद कर दो क्या पीओगे आपके पास केल्शियम का दूसरा शुरोत क्या है दूद के अलावा हिंदुस्तानियों के पास केल्शियम का दूसरा शुरोत क्या है दूद है, दही है, मक्षन है, मठा है, घी है ये कैल्शियम का सबसे बड़ा भंडार है इसके अलावा है क्या आपके पास दालों में प्रोटीन है यहूं में चावल में कार्वो हाइडरेट्स वसा और दूसरी चीजे है कैल्शियम नहीं मिलेगा हड़ी बनेगी नहीं हड़ी बनेगी नहीं शरीर चलेगा नहीं कैलशियम का एक ही बंडार है दूद और दूद की बने हुई चीज़ है इसलिए भारतिय भोजन व्यवस्था में दूद सबसे महतुपूर इस्थान पर है और बच्चों के लिए तो सबसे बड़ा भोजन यही है क्योंकि बढ़ते गाई के दूद में कैलशियम है गाई के शरीर में कैलशियम है उसके मास में बहुत कैलशियम है तो गाई का मास खाके कैलशियम की पूर्ती कर लेते हैं सूर का मास खाके और ज़्यादा कैलशियम की पूर्ती हो जाती है पोर कीटर हैं बीफीटर हैं मतन खाते हैं यह सब ख आएंगे दूद नहीं निकालेंगे तो उनका, इसलिए दूद तो निकालेंगे, भैस में भी सावन रूप से दस बारे लीटर दूद होता है, एक दिन में उसके बच्छडे को डेड़ दो लीटर की ही जरूरत है, इससे ज़्यादा जरूरत है नहीं, बाकी तो निकालके योग पीडर, हरे दूद आप मुझे पत्र लेटर